खुद पर तू कर यकीन, मंजिल की ओर चल दे, ना हो हताश ना हो परेशान, बस तू अपने इरादों को और बल दे। जी हाँ, दुनिया वाले तो कहते रहेंगे कि तू ये काम नहीं कर सकता, लेकिन अगर खुद पर यकीन है तो आप किसी भी काम को कर जाएंगे। Hello and welcome to SK Barala study. इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ राजस्थान जीके के ढेर सारे महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए, आप अगर प्री BSTC यानी कि डीएलएड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। यहाँ से एज it is काफ़ी बार एग्जाम्स में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। देखिए, प्री BSTC exam के लिए काफ़ी सारी बुक आती हैं, उनमें से एक फेमस बुक है लक्ष्य बुक, मनु प्रकाशन की ये आती है। तो देखिए, इसका पूरा सार संग्रह इस वीडियो में हम देखेंगे। इस वीडियो में हम राजस्थान ज्योग्राफी, राजस्थान भूगोल के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो देखेंगे। और दो वीडियो और आएंगे आपके लिए, जिसमें एक में तो राजस्थान हिस्ट्री यानी कि इतिहास के प्रश्न आएंगे और अलग से एक और वीडियो आएगा राजस्थान आर्ट एंड कल्चर का। तो इन तीन वीडियो में हम पूरा अपने लक्ष्य का सार संग्रह देख लेंगे। आपके पास भी ये बुक है तो आप पढ़ सकते हैं अच्छी तरह से। और देखिए, जो पिछले एग्जामों में प्रश्न आए हुए हैं ये प्रश्न भी इसमें सम्मिलित हैं और जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण बन सकते हैं वो भी इसमें सम्मिलित हैं। तो देखिए, वीडियो थोड़ा सा लंबा बन सकता है, लेकिन आपको वीडियो अंत तक देखना है और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है। तो देखिए, अगर पहले प्रश्न की बात करें, क्या कह रहा है पहला प्रश्न अपने, जोधपुर का प्राचीन नाम क्या था? क्या हो जाएगा इसका आंसर? मरुभूमि। मरुभूमि अपने जोधपुर का प्राचीन नाम है। ऑप्शन 4 हो जाएगा करेक्ट आंसर। राट क्षेत्र किस जिले में है? अलवर जिले में अपने राट क्षेत्र हैं। देखिए, मैं सीधा क्वेश्चन और इसका आंसर बता रहा हूं ताकि आपका भी समय ज़्यादा खराब नहीं हो और जल्दी से जल्दी कम से कम समय में हम अधिक से अधिक प्रश्न कर सकें। अगला प्रश्न है अपने, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट किस जिले में स्थित है? तो देखिए, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट अपने जोधपुर जिले में है। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? तो देखिए, राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन अपने 26 मई 1988 के दिन किया गया। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान मंत्री परिषद में मंत्रियों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो देखिए, इस क्वेश्चन की थोड़ी डिटेल से बात करें तो देखिए, 91वां जो संविधान संशोधन था 2004 में हुआ था। इस संविधान संशोधन में अपने मंत्री परिषद का आकार सीमित कर दिया गया। जो अपने अगर राजस्थान के संदर्भ में बात करें तो अपने कुल विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? 200 है। तो 200 का अधिकतम 15% ही अपने मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या हो सकती है। तो देखिए, 200 का अगर 15% देखें तो कितना होता है अपने 30 होता है। तो अधिकतम 30 मंत्री हो सकते हैं अपने, जिसमें मुख्यमंत्री भी शामिल हैं। एक तो मुख्यमंत्री और 29 अन्य मंत्री हो सकते हैं, यानी कि 30 से अधिक नहीं हो सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा इसका सही आंसर, 30।
राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? सिंपल सा प्रश्न है लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है। बास्केटबॉल अपने राजस्थान का राज्य खेल है। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का प्रवेश द्वार व पूर्वी द्वार किसे कहा जाता है? तो देखिए राजस्थान का प्रवेश द्वार अगर पूछा जाए तो किसे कहते हैं? अपने भरतपुर को कहा जाता है। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए सिंह द्वार किसे कहते हैं? सिंह द्वार अपने कहते हैं अलवर को। प्रवेश द्वार अगर पूछ ले, पूर्वी द्वार अगर पूछ ले तो ये कहते हैं भरतपुर को, और ये सिंह द्वार अपने अलवर को कहते हैं। दोनों बात आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, 1829 में राजस्थान के लिए राजस्थान नामकरण किसने अपनी प्रसिद्ध कृति में किया था? तो देखिए राजस्थान शब्द का सबसे पहले प्रयोग करने वाले कौन है अपने? Colonel James Tod. Option first हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। 1829 में इनकी एक पुस्तक आई थी annals and antiquities of Rajasthan, इसके आगे हम बात करेंगे। तो देखिए इस पुस्तक में कर्नल जेम्स टोड ने सबसे पहले अपने राजस्थान शब्द का प्रयोग किया था। कर्नल जेम्स टोड को अपने राजस्थान इतिहास का पितामह भी कहा जाता है। इसका उपनाम भी है अपने घोड़े वाले बाबा। घोड़े वाले बाबा, घोड़े पर बैठकर अपने ये राजस्थान इतिहास के काफ़ी सारे ये खोज करते रहे, एक तरह से कह सकते हैं। तो इनको घोड़े वाले बाबा के नाम से भी जानते हैं। तो 1829 में अपनी पुस्तक में राजस्थान नाम दिया था इन्होंने। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वप्रथम आपातकाल यानी कि राष्ट्रपति शासन कब लगा था? तो देखिए राजस्थान में राष्ट्रपति शासन की बात करें तो सबसे पहले अपने 1967 में लगा था। इस समय मुख्यमंत्री कौन थे राजस्थान के? मोहनलाल सुखाड़िया। मोहनलाल सुखाड़िया आप सभी को पता होगा, सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का अपने किताब किसके पास है? तो देखिए सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं अपने राजस्थान के? अभी तक अगर बात करें तो मोहनलाल सुखाड़िया रहे हैं अपने 17 वर्षों तक मुख्यमंत्री। आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी कहा जाता है मोहनलाल सुखाड़िया को। तो देखिए सबसे पहले 1967 में अपने आपातकाल लगा था राजस्थान में। और राजस्थान में अगर पूछा जाए कुल कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल यानी कि राष्ट्रपति शासन लग चुका है, तो 4 बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। कब कब? तो देखिए सबसे पहले तो 1967, उसके बाद अगर बात करें तो 1977, उसके बाद अगर बात करें तो 1980 और सबसे अंतिम बार अपने 1992 अपने भैरव सिंह शेखावत के समय। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। पहली बार अपने 1967 में लगा था। अगला प्रश्न है, राज्य महाधिवक्ता व राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो देखिए ये करता है अपने राज्यपाल। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अहिछत्रपुर का वर्तमान में नाम क्या है? तो देखिए यह प्रश्न पूछा गया है काफ़ी बार एग्जाम में। तो देखिए नागौर का प्राचीन नाम क्या था? अहिछत्रपुर। तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, किस राज्य में तीनों सर्वोच्च संवैधानिक पद एक समय महिलाओं के पास रहे? तो देखिए तीनों संवैधानिक पद, सर्वोच्च संवैधानिक पद मतलब मुख्यमंत्री, राज्यपाल और उप मुख्यमंत्री। अगर बात करें तो मुख्यमंत्री 2003 में अपने कौन बनी थी? वसुंधरा राजे। उस समय अगर बात करें तो अपने राज्यपाल प्रतिभा देवी सिंह पाटिल और उप मुख्यमंत्री अपने कमला बेनीवाल। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वोदय आंदोलन के प्रणेता कौन है? Siddharaj Dhadda. Option second correct answer है। भारतीय थल सेना 15 अगस्त 2005 से नवगठित 7वीं कमान दक्षिण पश्चिमी कमान का मुख्यालय कहाँ है? ये अपने जयपुर में स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में कार्यरत भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का चयन कौन करता है? तो देखिए राजस्थान में कार्यरत भारतीय प्रशासनिक सेवा पूछा है यहाँ पर, राजस्थान प्रशासनिक सेवा नहीं पूछा है। भारतीय प्रशासनिक सेवा ये अपने यूपीएससी इसका चयन करता है। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। जो अपने आईएएस होते हैं, आईएएस इसकी भर्ती कौन कराता है? अपने यूपीएससी कराता है। और आरपीएससी अपने राजस्थान प्रशासनिक सेवा इससे भर्ती होती है, लेकिन अपने भारतीय प्रशासनिक सेवा पूछा है तो अपने ऑप्शन 4 हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राज्य का 32वां जिला करौली कब अस्तित्व में आया था? तो देखिए करौली अपने आया था अपने करौली कब अस्तित्व में आया था? 19 जुलाई 1997। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, 19 जुलाई 1997। अपने राजस्थान का 32वां जिला अगर पूछा जाए तो करौली है। और 33वां जिला कौन सा है? प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ अपने 33वां जिला है जो अपने 26 जनवरी 2008 के दिन अस्तित्व में आया था और सबसे नवीनतम जिला है। और देखिए अगला जब भी बजट पेश होगा अपने फरवरी 2023 में, हो सकता है 3 से 4 और नए जिलों की घोषणा हो जाए, तो अपने 33 से बढ़कर जिले 36 या 37 हो सकते हैं। तो वर्तमान में अगर बात करें तो 33 जिले हैं और सबसे नवीनतम जिला अपने प्रतापगढ़ है। तो देखिए अपने 32वां जिला करौली इसको बनाया गया था 19 जुलाई 1997 के दिन, ऑप्शन 3। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म असंगत है? तो देखिए क्षेत्र और प्राचीन नाम दे रखे हैं। तो देखिए हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम भटनेर है, एकदम सही है। बेराट का प्राचीन नाम अपने विराट, जोधपुर का अपने प्राचीन नाम कौन सा है? मरुभूमि, ये भी सही है। लेकिन धौलपुर का प्राचीन नाम अपने श्रीपंत नहीं है, तो ऑप्शन सेकंड हो जाएगा इसका सुमेलित नहीं। अगला प्रश्न है, वर्तमान राजस्थान का निर्माण किस तिथि को हुआ है? तो देखिए वर्तमान राजस्थान की अगर बात करें तो अपने 1 नवंबर 1956 के दिन राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ था। 7 चरणों में अपने राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ था अपने। तो वर्तमान राजस्थान अपने 1 नवंबर 1956 के दिन अस्तित्व में आया था। अगला प्रश्न है, जॉर्ज थॉमस द्वारा सन 1800 ईस्वी में राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया? तो देखिए जॉर्ज थॉमस ने अपने राजपुताना नाम दिया है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, Central and Western Rajput state of India पुस्तक का अन्य प्रसिद्ध नाम क्या है? तो देखिए अपने जो कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक है annals and antiquities of Rajasthan, ये अपने 1829 में प्रकाशित हुई थी कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक। इसमें अपने राजस्थान शब्द का सबसे पहले प्रयोग हुआ था। तो इसी पुस्तक का अन्य नाम क्या है अपने? Central and western Rajput state India. Option 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न हमें सुमेलित करना है, ये अपने उपनाम दे रखे हैं वागड़ का गांधी। तो देखिए वागड़ का गांधी किसे कहते हैं, आप सीधे इसको याद रखें, भोगीलाल पांड्या को वागड़ का गांधी कहा जाता है। राजस्थान के गांधी गोकुल भाई भट्ट को राजस्थान का गांधी कहा जाता है। महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र किसे कहते हैं? तो जमनालाल बजाज अपने महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र कहलाते हैं। राजस्थान का अबुल फजल किसे कहते हैं? तो मोनोत नैन्सी को अपने राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने फर्स्ट से अपने बी सुमेलित हो रहा है, तो ये फर्स्ट से ये बी सुमेलित हो गया, सेकंड से अपने ए, तो सेकंड से ए, फिर ये सी डी, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन थर्ड। वागड़ का गांधी आप ध्यान रखें भोगीलाल पांड्या हैं। राजस्थान का गांधी अपने गोकुल भाई भट्ट, महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र जमनालाल बजाज और अबुल फजल अपने किसे कहते हैं राजस्थान का मोनोत नैन्सी को। अगला प्रश्न है, राजस्थान में निर्वाचित वे सांसद जो लोकसभा अध्यक्ष पद पर निर्वाचित हुए थे, तो ये कौन है अपने बलराम जाखड़। ये अपने राजस्थान से निर्वाचित ऐसे सांसद हैं जो अपने लोकसभा अध्यक्ष पद पर निर्वाचित हुए थे। अगला प्रश्न है, राज्य के 33वें जिले प्रतापगढ़ का गठन कब हुआ है? तो हमने अभी बात की है 26 जनवरी 2008 के दिन अपने राजस्थान का 33वां जिला प्रतापगढ़ बना था। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कितनी रियासतें एवं ठिकाने थे? तो देखिए स्वतंत्रता के समय अगर बात करें तो ये अपने 19 तो देसी रियासतें थी, 19 देसी रियासतें, 3 ठिकाने और एक चीफ कमिश्नरी क्षेत्र जो अपने अंग्रेजों के अधीन था, जिसको केंद्र शासित प्रदेश भी कह सकते हैं, तो ये अपने अजमेर मेरवाड़ा था। तो 19 रियासतें, 3 ठिकाने और एक चीफ कमिश्नरी क्षेत्र या फिर केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान के पहले व एकमात्र प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? तो देखिए स्वतंत्रता के पश्चात अगर बात करें तो हीरालाल शास्त्री ये अपने पहले व एकमात्र प्रधानमंत्री बने थे, ऑप्शन 2। स्वतंत्रता के समय अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र पर किसका शासन था? तो देखिए अजमेर मेरवाड़ा पर अपने अंग्रेज सरकार का शासन था, ये अपने चीफ कमिश्नरी क्षेत्र हैं। अगला प्रश्न है, किस मुख्यमंत्री के नेतृत्व में राजस्थान विधानसभा के प्रथम आम चुनाव संपन्न हुए थे? तो देखिए प्रथम आम चुनाव अगर बात करें तो जयनारायण व्यास के नेतृत्व में संपन्न हुए थे, ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। लेकिन देखिए जयनारायण व्यास स्वयं खुद चुनाव हार गए थे, तो बाद में मुख्यमंत्री किसको बनाया गया था? अपने टीकाराम पालीवाल को बनाया गया था। तो अगर पूछ ले कि राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है, ये तो अपने हीरालाल शास्त्री हैं।
लेकिन हीरालाल शास्त्री क्या थे? मनोनीत मुख्यमंत्री थे। और प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन है राजस्थान के? टीकाराम पालीवाल अपने राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं। तो ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और बाद में देखिए जयनारायण व्यास वापस किशनगढ़ से उपचुनाव जीत कर आते हैं और वापस इनका सत्ता के लिए संघर्ष शुरू हो जाता है। तो मात्र 8 या 9 महीने में ही टीकाराम पालीवाल को त्यागपत्र देना पड़ता है, वापस अपने जयनारायण व्यास मुख्यमंत्री बन जाते हैं। तो जयनारायण व्यास एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री राजस्थान के जो मनोनीत भी हुए हैं, मनोनीत भी हुए और अपने निर्वाचित भी हुए। तो एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री अपने कौन है? जयनारायण व्यास। और निर्वाचित प्रथम मुख्यमंत्री कौन है अपने? टीकाराम पालीवाल हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम आम चुनावों के बाद बनने वाले प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन है? तो देखिए प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री अगर पूछ ले तो टीकाराम पालीवाल अपने प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं राजस्थान के। प्रथम राज्य विधानसभा चुनावों के समय राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे? तो देखिए प्रथम विधानसभा चुनाव के समय राज प्रमुख कौन थे अपने? महाराजा सवाई मानसिंह। राजस्थान के प्रथम व अंतिम महाराज प्रमुख कौन थे? तो देखिए प्रथम व अंतिम महाराज प्रमुख अगर पूछा जाए तो अपने उदयपुर के जो महाराणा थे भूपाल सिंह, ये थे, ऑप्शन 2। राजस्थान में प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार कब बनी थी? तो देखिए राजस्थान में प्रथम बार अगर पूछा जाए गैर कांग्रेसी सरकार तो अपने जून 1977 में बनी थी, अपने भैरू सिंह शेखावत के नेतृत्व में। भैरू सिंह शेखावत के नेतृत्व में अपने प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी जून 1977 में। राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल नियुक्त की गई किसे? तो देखिए राजस्थान की पहली महिला राज्यपाल पूछा जाए तो श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है, ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और अपने भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति भी अगर पूछा जाए तो अपने कौन है? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए दूसरी महिला राष्ट्रपति अगर भारत की पूछी जाए तो कौन है भाई? हाल ही में निर्वाचित हुई है कौन? द्रौपदी मुर्मू। और प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति अपने हैं द्रौपदी मुर्मू। और अपने राजस्थान की अगर पूछ ले तो पहली महिला राज्यपाल कौन है अपने? प्रतिभा पाटिल। अगला प्रश्न है, अजमेर मेरवाड़ा के प्रथम एवं एकमात्र मुख्यमंत्री कौन थे? तो देखिए अजमेर मेरवाड़ा के प्रथम व एकमात्र मुख्यमंत्री अपने हरिभाऊ उपाध्याय हैं, ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राज्य की कौन सी विधानसभा निर्धारित कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व ही भंग कर दी गई? तो देखिए छठी विधानसभा को अपने निर्धारित कार्यकाल से समय ही पहले ही भंग कर दिया गया। किन लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने राजस्थान की सभी 25 लोकसभा सीटों पर विजय प्राप्त की थी? तो देखिए अपने 1985 के जो चुनाव हुए थे उसमें 25 की 25 सीटें अपने कांग्रेस ने जीती थी अपने राजस्थान में। तो अपने ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, बाड़मेर के सिवाना पहाड़ी क्षेत्र में स्थित गोलाकार पहाड़ियाँ क्या कहलाती हैं? तो देखिए सिवाना पहाड़ी क्षेत्र में अपने 56 की पहाड़ियाँ और नाकोड़ा पर्वत ये दोनों हैं, तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देश का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा है? तो राजस्थान अपने देश का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो इसका क्षेत्रफल कितना है? 3,42,239 वर्ग किलोमीटर। राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तो देखिए सर्वाधिक तिरछापन अगर पूछा जाए तो श्री गंगानगर में होता है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और सबसे सीधी किरणें अपने बांसवाड़ा में पड़ती हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय दोनों हैं, तो ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय यानी कि पाकिस्तान के साथ भी बनती है और दूसरे राज्यों के साथ भी बनती है? तो देखिए बाड़मेर जिला ऐसा है जो अपने गुजरात के साथ भी सीमा बनाता है और पाकिस्तान के साथ भी सीमा बनाता है, पाकिस्तान के साथ। और अपने गंगानगर जिला ये अपने पंजाब के साथ भी सीमा बनाता है और पाकिस्तान के साथ भी सीमा बनाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय सीमा अपने बाड़मेर व गंगानगर दोनों के लगती हैं। अगला प्रश्न है, राज्य में अरावली पर्वतमाला का सर्वाधिक महत्व है, क्यों महत्व है अरावली पर्वतमाला का? यहाँ दुर्लभ वन्य जीव व वनस्पतियां पाई जाती हैं, बिल्कुल सही बात है। यह पश्चिमी मरुस्थल के प्रसार को दक्षिण पूर्वी जिलों में होने से रोकती हैं, बिल्कुल सही बात है। इसमें अत्यधिक मात्रा में खनिज पाए जाते हैं, तो ये भी सही है, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, महान शुष्क मरुस्थल राजस्थान के किन किन जिलों में विस्तृत हैं? तो देखिए महान शुष्क मरुस्थल यानी कि थार का मरुस्थल अगर पूछा जाए तो ये अपने जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर व जोधपुर इन जिलों में विस्तृत हैं। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का अगर बात करें तो लगभग 61% क्षेत्रफल पर अपने थार का मरुस्थल विस्तृत है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो राजस्थान का मरुस्थल अपने थार के मरुस्थल के नाम से जाना जाता है, जैसा कि हमने अभी बात की है। लूणी नदी के उत्तर में राजस्थान की उत्तरी पूर्वी सीमा तक आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो देखिए लूणी नदी के उत्तर में अगर पूछे तो राजस्थान की उत्तरी पूर्वी सीमा तक आंतरिक जल प्रवाह का क्षेत्र अपने शेखावटी क्षेत्र कहलाता है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला का विस्तार उत्तर में कहाँ तक है? तो देखिए उत्तर में अपने अरावली पर्वतमाला खेतड़ी झुंझुनू तक विस्तृत है राजस्थान में अगर बात करें। बाकी अगर बात करें तो अरावली पर्वतमाला अपने राष्ट्रपति भवन तक भी विस्तृत है। राष्ट्रपति भवन जो बना हुआ है अपने, ये अपने अरावली पर्वतमाला पर ही बना हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्न में से देश हरों के नाम से जाने जाने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए देश हरों किसे कहते हैं अपने, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए रागा पहाड़ियाँ कहाँ है अपने? सिरोही में स्थित है। और जरगा जरगा पर्वत चोटी है कहाँ है? अपने उदयपुर में। तो इन दोनों चोटियों के मध्यवर्ती क्षेत्र जो हमेशा हरा भरा रहता है इसको देसरों के नाम से जानते हैं। ऑप्शन 3 सही आंसर है। राज्य का सर्वाधिक उपजाऊ भौतिक विभाग कौन सा है? तो देखिए सबसे ज्यादा उपजाऊ अपने पूर्वी मैदानी भाग है। Option 3 correct answer. Banswara Dungarpur के मध्य के भूभाग को किस नाम से जानते हैं? तो देखिए बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को अपने मेवल प्रदेश के नाम से जानते हैं, मेवल के नाम से जानते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में 2 से 3 बार पूछा गया है। दक्षिणी पूर्वी पठार यानी कि हाड़ौती का पठार का अधिकांश भाग किन नदियों द्वारा सिंचित है? तो देखिए हाड़ौती का पठार ये अपने चंबल व उसकी सहायक नदियों द्वारा सिंचित है, चंबल व उसकी सहायक नदियों द्वारा सिंचित है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की सीमाओं का विस्तार उत्तर से दक्षिण तक है। तो देखिए कहाँ से कहाँ तक है उत्तर से दक्षिण अगर बात करें तो देखिए उत्तर में, सबसे उत्तर में अपना गंगानगर जिला है। गंगानगर का अगर बात करें तो कोणा गांव अपने गंगानगर से शुरू होकर राजस्थान अपने सबसे दक्षिणतम अपने बांसवाड़ा जिला है। बांसवाड़ा का अगर बात करें तो बोरकुंड गांव ये अपने सबसे दक्षिणी गांव है। तो कोणा गांव गंगानगर से अपने बोरकुंडा गांव बांसवाड़ा तक अपने उत्तर से दक्षिण तक ये सीमा विस्तृत है राजस्थान की। अगला प्रश्न है, जैसलमेर जिले की पाकिस्तान से लगती अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है? तो देखिए जैसलमेर जिला अपने सबसे ज़्यादा सीमा बनाता है अपने अंतर्राष्ट्रीय 464 किलोमीटर और बीकानेर जिला अपने सबसे कम 168 किलोमीटर ये अपने बीकानेर जिला बनाता है और सबसे अधिक अपने जैसलमेर 464 किलोमीटर हो जाएगा। और देखिए पाकिस्तान के साथ राजस्थान 1070 किलोमीटर सीमा बनाता है, 1070 किलोमीटर, जिसमें अपने बात करें तो जैसलमेर, गंगानगर, बीकानेर व बाड़मेर 4 जिले सीमा बनाते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान की किस दिशा में सतलज व व्यास नदियों के मैदान है? तो देखिए सतलज व व्यास नदियों के मैदान अगर पूछा जाए तो अपने उत्तर एवं उत्तर पश्चिम दिशा में, उत्तर व उत्तर पश्चिम दिशा में। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट शहर कौन सा है? तो देखिए कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट अपने बांसवाड़ा स्थित है और राजस्थान के दो ऐसे जिले हैं डूंगरपुर व बांसवाड़ा, यहाँ से होकर अपने कर्क रेखा गुजरती हैं। अगला प्रश्न है, रेड क्लिफ रेखा का राज्य में विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? यानी कि राजस्थान की जो पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है रेड क्लिफ रेखा, ये कहाँ से कहाँ तक लगती है? तो देखिए अपने गंगानगर जिले का जो अपने हिंदुमल कोट है यहाँ से लेकर अपने बाड़मेर का जो बाखासर है यहाँ तक अपने इस तरह से अपने पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है 1070 किलोमीटर। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। राजस्थान के किस जिले की अंतरराज्यीय सीमा सर्वाधिक है? तो देखिए अंतरराज्यीय सीमा सबसे ज्यादा अपने किसकी है? देखिए अब अंतरराष्ट्रीय नहीं पूछा है, अंतरराज्यीय पूछा है, यानी कि दूसरे राज्य के साथ कौन सा जिला सबसे ज्यादा सीमा बनाता है? तो झालावाड़ जिला अपने मध्य प्रदेश के साथ सबसे अधिक सीमा बनाता है, तो इसकी सीमा अंतरराज्यीय सबसे ज्यादा हो जाएगी। निम्न में से कौन सा शहर रेड क्लिफ रेखा भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से सर्वाधिक दूर है? तो देखिए अपने बात करें तो सबसे नज़दीक तो कौन सा है? सबसे नज़दीक इन चारों में अगर बात करें तो ये अपने गंगानगर हैं और सबसे दूर अगर पूछा जाए तो बीकानेर है। तो अपने ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राज्य के निम्न में से किस जिले की अंतर्राज्यीय सीमा न्यूनतम है? तो देखिए किस जिले की अंतर्राज्यीय सीमा न्यूनतम है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? गुजरात के साथ अपने बाड़मेर जिला मात्र 17 किलोमीटर सीमा बनाता है। तो अपने ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। बाड़मेर जिले की तो सबसे कम है और झालावाड़ जिले की अंतर्राज्यीय सीमा सबसे अधिक है और सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा बाड़मेर जिले की है। दोनों बात आप ध्यान रखें, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का निम्न में से कौन सा जिला राजस्थान की सीमा पर स्थित है? तो देखिए उत्तर प्रदेश के साथ अगर बात करें तो राजस्थान के दो जिले भरतपुर व धौलपुर, ये दो जिले उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाते हैं। और उत्तर प्रदेश के भी दो जिले, एक तो अपने मथुरा और एक अपने आगरा, ये दो जिले उत्तर प्रदेश के अपने राजस्थान के साथ सीमा बनाते हैं। तो इसमें मथुरा दे रखा है तो ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। निम्न से कौन सा पाकिस्तानी शहर भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सर्वाधिक निकट है? तो देखिए लाहौर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, लाहौर। राजस्थान में सर्वाधिक निकट स्थित बंदरगाह कौन सा है? ये अपने BSTC में 2 से 3 बार पूछा गया प्रश्न है। तो देखिए अपने गुजरात में स्थित कांडला बंदरगाह ये अपने सबसे नजदीक है राजस्थान के। राजस्थान के रेगिस्तानी क्षेत्र प्राक ऐतिहासिक काल के किस भाग का अवशेष है? तो देखिए अपने रेगिस्तानी क्षेत्र जो भी है अपने खारे पानी के जिले, रेगिस्तानी क्षेत्र ये अपने टेथिस सागर के अवशेष हैं। अगला प्रश्न है, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर है, किस जिले में स्थित है? तो देखिए चूलिया जलप्रपात अपने चंबल नदी पर है और चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? अपने चित्तौड़गढ़ जिले में। तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। किस संभाग में सर्वाधिक नदियां बहती हैं? तो देखिए कोटा संभाग में सबसे अधिक नदियां बहती हैं, कोटा संभाग में। राज्य में सतही जल का सर्वाधिक मात्रा में किस नदी में उपलब्ध है? राज्य में सतही जल सर्वाधिक मात्रा में अपने किस नदी में है? चंबल नदी में। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, कौन से खारे पानी की झील नहीं है? तो देखिए सांबर अपने खारे पानी की अपने राजस्थान की सबसे बड़ी झील है और भारत में जो कुल नमक उत्पादन होता है उसका 8.7% अकेले अपने इस सांबर झील से उत्पादित होता है। तो ये अपने खारे पानी की झील है। पंचपदरा ये भी अपने बाड़मेर में स्थित है, ये भी खारे पानी की झील है। लूण करणसर ये भी अपने बीकानेर में है और खारे पानी की झील है। लेकिन देखिए कायलाना झील जो अपने जोधपुर में है ये अपने मीठे पानी की झील है। तो अपने ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये अपने खारे पानी की नहीं है, मीठे पानी की झील है। कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए बाल संबंध अपने जोधपुर में है, बिल्कुल सही बात है। ताल छापर अपने चूरू में है, ये भी सही है।
नंद समंद अपने राजसमंद में है, ये भी एकदम सही है। लेकिन देखिए छापरवाड़ा बांध अपने कहाँ है? पाली में नहीं है, अपने जयपुर में है, जयपुर में, तो ये सुमेलित नहीं है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बाकी आप सभी ये एक में 4-4 प्रश्न कवर हो रहे हैं, ये सभी आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किन दो जिलों में नदी नहीं बहती है? तो देखिए कौन से ऐसे दो जिले हैं जहाँ पर कोई भी नदी नहीं है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये अपने चूरू व बीकानेर हो जाएगा करेक्ट आंसर। चूरू व बीकानेर ऐसे दो जिले हैं जहाँ पर कोई भी नदी नहीं है। कौन सा जोड़ा गलत है? तो देखिए चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें से जोड़ा कौन सा गलत है? तो देखिए चिल्का झील अपने सभी को बताएं उड़ीसा में है, अपने उड़ीसा में सबसे बड़ी लेगुन झील है ये। पंचपदरा बालोतरा, तो देखिए पंचपदरा बालोतरा में एकदम सही है। सांबर लेक अपने जयपुर में, ये भी सही है। लेकिन देखिए लूणकरणसर झील ये अपने कुचामन नागौर में नहीं है, अपने बीकानेर में है लूणकरणसर, तो अपने ये सुमेलित नहीं है। आप ध्यान रखें लूणकरणसर अपने खारे पानी की झील है और अपने कहाँ है? बीकानेर में है। बाकी चिल्का झील उड़ीसा में है, ये भी खारे पानी की है। पंचभद्रा ये भी खारे पानी की और सांबर ये भी खारे पानी की झील है। राजस्थान की 12 मासी नदी कौन सी है? तो देखिए राजस्थान की 12 मासी नदी अगर पूछी जाए तो चंबल नदी अपने 12 मास बहती है। कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो देखिए अरब सागर में अगर पूछा जाए तो माही नदी हो जाएगा। इन चारों में अगर देखें तो माही नदी अरब सागर में गिरती है। माही के अलावा पूछा जाए तो लूणी नदी आ जाएगी, लूणी, साबरमती, साबरमती नदी भी अपने अरब सागर में गिरती है। पश्चिमी बनास, पश्चिमी बनास ये भी अपने अरब सागर में गिरने वाली नदी है। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान की खारे पानी की झीलें किस महासागर का अवशेष मानी जाती हैं? तो देखिए जितने भी राजस्थान की खारे पानी की झीलें हैं और मरुस्थल हैं अपने टेथिस सागर का अवशेष माना जाता है। टेथिस सागर का अवशेष है ये, अपने ध्यान रखें आप। अगला प्रश्न है, लुप्त सरस्वती नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो देखिए लुप्त सरस्वती अपने हिमालय में शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है, हिमालय के शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती हैं। राजस्थान में मीठे पानी की झील कौन सी है? देखिए ऐसे प्रश्न काफी बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, एज it is repeat होते हैं, तो थोड़ा आप इनको ध्यानपूर्वक देखिए और 2 से 3 बार इस वीडियो का आप रिपीट कर लीजिए, तो देखिए आपके काफ़ी सारे एग्जाम में यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो देखिए मीठे पानी की झील कौन सी है? सांबर हमने अभी देखा है, ये खारे पानी की झील है। पचपदरा ये भी अपने खारे पानी की झील है जो अपने बाड़मेर बालोतरा में है। डिडवाना नागौर में है अपने, ये भी खारे पानी की झील है। लेकिन जयसमंद झील, जयसमंद झील अपने मानव निर्मित एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, तो आप ध्यान रखें। और जयसमंद झील अपने है कहाँ? ये अपने उदयपुर में है जयसमंद झील। और इसके बारे में भी आप 2-3 बातें ध्यान रखें।
जयसमंद झील को अपने ढेबर झील के नाम से भी जानते हैं। जयसमंद झील में अपने गोमती नदी का पानी आकर गिरता है। जयसमंद झील में अपने टोटल 7 टापू हैं, 7 टापू। और सबसे बड़ा टापू अगर पूछ ले तो बाबा का भांगड़ा, बाबा का भांगड़ा अपने सबसे बड़ा टापू है। और सबसे छोटा टापू अगर पूछ ले तो प्यारी यहाँ पर सबसे छोटा टापू है। किस झील की बात हो रही है? अपने जयसमंद झील की बात हो रही है। उदयपुर जिले में स्थित है। इसको ढेबर झील के नाम से भी जाना जाता है और अपने मीठे पानी की झील है ये। अगला प्रश्न है, लूणी की सहायक नदी कौन सी नहीं है? सूकड़ी, बांडी, पश्चिमी बनास या जवाई। तो देखिए लूणी की सहायक नदी अपने पश्चिमी बनास नहीं है, बाकी सभी लूणी की सहायक नदियां हैं। देखिए मीठली आ जाए, लूणी की सहायक नदियां काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप ध्यान रखें। मीठली हो गया, लीलड़ी हो गया, सूकड़ी, बांडी, जवाई, इसके अलावा जोजड़ी हो गया, ये सभी अपने लूणी की सहायक नदियां हैं। और देखिए लूणी नदी एकमात्र ऐसी नदी है राजस्थान की जो आधी खारी है और आधी मीठी नदी है, यानी कि बालोतरा जो अपने बाड़मेर में स्थित है, बालोतरा बाड़मेर तक तो इसका जल रहता है मीठा, और बालोतरा बाड़मेर के आगे आने के बाद इसका जल क्या हो जाता है? खारा हो जाता है। यानी कि आधी खारी और आधी मीठी ऐसी कौन सी नदी है? अपने लूणी नदी है जो अजमेर की नाग पहाड़ियों से निकलती हैं। तो देखिए इतनी सारी बातें आपको कवर करते हुए चलना है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? तो देखिए उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान में अगर बात करें तो ये चार ऑप्शन आप ढंग से पढ़ सकते हैं। जवाई, बांडी, लूणी, सूकड़ी, गग्गर, ये अपने उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान की प्रमुख नदियां हैं। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए गग्गर नदी अपने राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है जिसका पानी अपने पाकिस्तान तक जाता है। अगर इस गग्गर नदी में अधिक पानी आ जाए, बाढ़ आ जाए, तो इसका पानी अपने फोर्ट अब्बास पाकिस्तान तक इसका पानी चला जाता है। और देखिए इस साल भी अगर बात करें तो गग्गर नदी उफान पर है और इसका पानी पाकिस्तान तक चला गया है। तो आप ध्यान रखें गग्गर नदी के बारे में आप एक बात ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, चंबल नदी किस जिले से नहीं गुजरती है? तो देखिए चंबल नदी अपने राजस्थान के 6 जिलों से गुजरती है। 6 जिले कौन कौन से? चौरासीगढ़, चित्तौड़गढ़ से अपने राजस्थान में प्रवेश करती हैं, मध्य प्रदेश से निकलती हैं और राजस्थान में प्रवेश कहाँ से करती हैं? अपने चौरासीगढ़, चित्तौड़गढ़ से। और कोटा में बहती हैं, धौलपुर में बहती हैं, बूंदी में बहती हैं, सवाई माधोपुर में बहती हैं, लेकिन देखिए झालावाड़ में अपने ये नदी नहीं बहती हैं। तो अपने चंबल नदी हो जाएगा, झालावाड़ में नहीं बहती। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न, निम्न में से किस जिले में बनास नदी नहीं बहती है? तो देखिए बनास नदी अपने राजसमंद में बहती है, अजमेर में बहती है, चित्तौड़गढ़ में बहती है, लेकिन उदयपुर में बनास नदी नहीं बहती है। ऑप्शन 4 करेक्ट आंसर है।
अगला प्रश्न है, चंबल नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो देखिए चंबल नदी कहाँ से निकलती है? अपने जनापाव की पहाड़ी मध्य प्रदेश से निकलती है अपने चंबल नदी, और अपने राजस्थान में प्रवेश करती है चित्तौड़गढ़ के चौरासीगढ़ से। Option first. सोम नदी किसकी सहायक नदी है? तो देखिए सोम नदी अपने माही की सहायक नदी है। और देखिए बेणेश्वर धाम आपने पढ़ा होगा, आदिवासियों का महाकुंभ, माघ पूर्णिमा के दिन वहां पर मेला लगता है। तो सोम, माही और जाखम, इन तीन नदियों के संगम पर अपने बेणेश्वर धाम मेला लगता है। अगला प्रश्न है, आयड़ नदी के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? कोठारी, बेड़च, जवाई या बाणगंगा। तो देखिए मैंने आपसे एक वीडियो में पहले भी चर्चा की थी, जो आयड़ नदी है अपने उदयपुर के बीचों बीच होकर निकलती हैं, और जो अपने उदय सागर झील है उदयपुर में उदय सागर झील, यहाँ तक तो इस नदी का नाम क्या है? अपने आयड़ नदी है, आयड़ नदी। और उदय सागर झील में ये गिर कर वापस जो बाहर नदी निकलती है, इसी नदी को वापस बेड़च नदी के नाम से जाना जाता है। यानी कि उदय सागर तक तो ये झील अपने आयड़ नदी के नाम से जानती हैं, और उदय सागर के बाद इस नदी को बेड़च नदी के नाम से जाना जाता है। तो अपने ऑप्शन 2 हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है अपने नदियों के नाम व अंतिम पड़ाव से। तो देखिए अपने माही नदी की अगर बात करें तो ये अपने खंबात की खाड़ी में गिरती है, खंबात की खाड़ी में माही नदी। लूणी नदी की अगर बात करें तो ये अपने कच्छ के रण में गिरती हैं। घग्गर नदी की अगर बात करें तो ये अपने मरुस्थल में बहती हैं। ये अपने पश्चिमी बनास की अगर बात करें तो कच्छ की खाड़ी में गिरती हैं। तो ये आप इसका सुमेलन आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, वह झील जिसके एक और प्रसिद्ध टोड रॉक हैं। तो देखिए टोड रॉक कहाँ स्थित है? ये अपने नक्की झील में स्थित है, नक्की झील के किनारे। तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, माउंट आबू में है। और देखिए राजस्थान की एकमात्र ऐसी कौन सी झील है जो सर्दियों में जम जाती है? तो अपने नक्की झील है अपने जो सर्दियों में जम जाती है। ऑप्शन 3 है इसका करेक्ट आंसर। और देखिए गरासियों के लिए पवित्र झीलें, गरासिया जनजाति के जो लोग होते हैं, जो भी किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी जो हड्डियां होती हैं वहाँ कहाँ विसर्जित करते हैं? अपने नक्की झील में। अगला प्रश्न है, बनास की सहायक नदियों का सही जोड़ा कौन सा है? तो देखिए बनास की सहायक नदी कौन कौन सी है अपने? तो देखिए बनास की सहायक नदी अगर पूछा जाए तो बेड़च हो गया, खारी हो गया, कोठारी हो गया, मोरेल हो गया, मानसी हो गया, ये सभी अपने बनास की सहायक नदियां हैं। तो बेड़च व खारी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, गढ़ सीसर झील किस जिले में स्थित है? तो देखिए गढ़ सीसर झील अपने जैसलमेर जिले में। देखिए वीडियो थोड़ा आपको लंबा लग रहा होगा, लेकिन राजस्थान भूगोल के काफ़ी सारे प्रश्न आपके कवर होने वाले हैं इस वीडियो में। इसके अलावा हम Rajasthan history, Rajasthan art and culture, इन दोनों के अलग से दो वीडियो भी लेकर आने वाले हैं। तो देखिए आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इनसे और काफ़ी सारे प्रश्न आपके कवर हो जाएंगे और ढेर सारे प्रश्न एज it is ऐसे प्रश्न एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, मैं आपको पूरी डिटेल से भी बताने का प्रयास कर रहा हूँ। माही नदी किन राज्यों में बहती है? तो देखिए माही नदी अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर?
माही नदी अपने मध्य प्रदेश से निकलती है, फिर राजस्थान में आती है, फिर ये गुजरात में चली जाती है। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। माही नदी को अपने कांठल की गंगा के नाम से भी जानते हैं। कांठल की गंगा किसे कहते हैं अपने? माही नदी को कांठल की गंगा, आदिवासियों की गंगा ये अपने कहते हैं इसको। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक वर्षा अगर राजस्थान में पूछा जाए तो किस जिले में होती है? औसत वार्षिक वर्षा अपने झालावाड़ जिले में सबसे अधिक होती है। और इसी प्रकार अगर पूछ ले औसत न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है, तो जैसलमेर जिले में सबसे औसत न्यूनतम वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, पश्चिमी विक्षोभ जिनसे शीतकाल में राजस्थान में मावठ होती है का संबंध किससे है? तो देखिए मावठ क्या है अपने पश्चिमी विक्षोभ है और ये भूमध्य सागरीय मानसून है, भूमध्य सागरीय मानसून है। तो ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। मावठ क्या है? शीतकाल में जो अपने वर्षा होती है उसको मावठ के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, जिस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक है वह कौन सा जिला है? तो देखिए वार्षिक वर्षा का विषमता वाला जिला कौन सा है? अपने जैसलमेर जिला। देखिए जैसलमेर जिला एक ऐसा जिला है जहाँ कभी कभार तो वर्षा हो जाती है और किसी वर्ष तो बिल्कुल बारिश नहीं होती है। जैसे इस साल अगर बात करें तो काफ़ी सारी ढेर सारी बारिश हुई है अपने जैसलमेर में और कभी कभी काफ़ी सूखा रहता है वहाँ पर। तो आप ध्यान रखिए ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्न में से जो जिला अर्ध शुष्क प्रदेश में आता है वह कौन सा है? तो देखिए अर्ध शुष्क में नागौर जिला आता है। इन चारों में अगर बात करें तो नागौर जिला अपने अर्ध शुष्क में आता है। अरावली क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? तो देखिए अरावली क्षेत्र में वार्षिक औसत अगर पूछ ले तो 80 सेमी है और राजस्थान का ओवरऑल औसत अगर पूछ ले बारिश का औसत कितना है तो 57 से 58 सेमी, 57 से 58 सेमी अपने राजस्थान का वार्षिक औसत है। और एग्जैक्ट अगर पूछ ले तो 57.51, 57.51 सेमी। बाकी अपने 57 से 58 सेमी ये अधिकतर पूछा जाता है। और अरावली क्षेत्र में अगर पूछ ले तो 80 सेमी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, 50 से 100 सेमी वर्षा वाला प्रदेश कौन सा है? तो देखिए 80 सेमी हमने भी बात की है, 80 सेमी अपने अरावली प्रदेश में है, तो अरावली पर्वतीय प्रदेश हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। 50 से 100 सेमी अपने अरावली पर्वतीय प्रदेश में बारिश होती है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र की जलवायु कैसी है? तो देखिए उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र अगर पूछा जाए तो देखिए उत्तर और ये इधर पश्चिम, यानी कि राजस्थान में नक्शे में अगर बात करें तो इस दिशा वाला हिस्सा, तो देखिए ये कौन सा है, ये संपूर्ण क्षेत्र की शुष्क व विषम जलवायु होती है। यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है, तो संपूर्ण क्षेत्र की विषम व शुष्क जलवायु, ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, राज्य की अधिकांश वर्षा किन पवनों से होती है? तो देखिए राजस्थान की अधिकांश वर्षा अगर होती है तो किससे? अपने दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती हैं, दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती हैं। सुमेलित कौन सा नहीं है इन चार ऑप्शन में? तो देखिए राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो देखिए माउंट आबू अपने सबसे ज़्यादा वर्षा यहाँ पर होती है। और अगर जिले के हिसाब से पूछे तो सबसे अधिक वर्षा किस जिले में होती है? अपने झालावाड़ में होती है। और स्थान अगर पूछ ले स्थान विशेष तो अपने माउंट आबू में होती है सबसे अधिक वर्षा। तो सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? अपने झालावाड़ है। सबसे न्यूनतम वर्षा वाला जिला कौन सा है? जैसलमेर है। सब सर्वाधिक बीहड़ भूमि का विस्तार अपने कहाँ है? तो अब देखिए अपने भरतपुर नहीं होगा, इसका क्या हो जाएगा? अपने सबसे अधिक बीहड़ भूमि धौलपुर में है, धौलपुर में। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन 4 इसका सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? तो देखिए अपने राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा अपने बंगाल की खाड़ी मानसून से होती है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, बंगाल की खाड़ी मानसून से सर्वाधिक वर्षा होती है। राजस्थान में मानसून के प्रत्यावर्तन का समय क्या है? तो देखिए मानसून के प्रत्यावर्तन का समय अपने क्या है? अक्टूबर से मध्य नवंबर। Option 3 correct answer. अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? तो देखिए पश्चिमी क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है। ऑप्शन 3 हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न, राजस्थान के शीतकाल में होने वाली वर्षा मावठ निम्न में से किस कारण होती है? तो देखिए मावठ जो अपने भूमध्य सागरीय मानसून से होती है, तो ये किस कारण होती है? अपने पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। और कौन से मानसून से होती है? अपने भूमध्य सागरीय मानसून के कारण। अगला प्रश्न है, राज्य का न्यूनतम वर्षा लगभग 20 सेमी वार्षिक प्राप्त करने वाला जिला कौन सा है? देखिए सबसे कम वर्षा 20 सेमी अगर पूछ ले तो अपने जैसलमेर में होती है। ऑप्शन 3। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किस महीने में होती है? तो देखिए जुलाई में सबसे अधिक वर्षा होती है राजस्थान में। राजस्थान के दक्षिण और दक्षिणी पश्चिमी भाग में तापांतर अपेक्षाकृत कम रहने का कारण क्या है? तो देखिए दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग में तापांतर समुद्र तल से ऊंचाई के कारण कम रहता है। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों ही मानसून से सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र अपने बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों ही मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करता है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राज्य का सातवां संभाग कौन सा है? तो देखिए राज्य का सातवां संभाग अगर पूछ ले तो भरतपुर संभाग अपने राजस्थान का सबसे नवीनतम संभाग है और सातवां संभाग है। 2005 में इस संभाग का गठन हुआ था। भरतपुर संभाग अगर पूछ ले तो कब बना था आपने? 2005 में बना था, आप ध्यान रखें। ऑप्शन डी है इसका करेक्ट आंसर। निम्न से कौन सा जिला भरतपुर संभाग में नहीं आता है? तो देखिए भरतपुर संभाग में कौन सा जिला नहीं आता है? तो देखिए भरतपुर संभाग में अपने 4 जिले आते हैं। सवाई माधोपुर आता है, एक भरतपुर खुद है, धौलपुर और करौली, ये 4 जिले अपने भरतपुर संभाग में आते हैं। लेकिन देखिए अलवर जिला जो है अपने, ये अपने जयपुर संभाग में आता है। तो अपना ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े संभाग क्रमशः कौन से हैं? तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर पूछा जाए कौन सा संभाग सबसे बड़ा है तो जोधपुर संभाग अपने क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है। जनसंख्या की दृष्टि से अगर पूछा जाए तो कौन सा संभाग है अपने? जयपुर संभाग। तो देखिए यहाँ पर पहले कौन सा पूछा है? क्षेत्रफल पूछा है तो देखिए जोधपुर पहले हो जाएगा और बाद में अपने जनसंख्या पूछा है तो जयपुर बाद में हो जाएगा। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। जोधपुर व जयपुर अपने क्षेत्रफल व जनसंख्या के क्रम में सबसे बड़े संभाग हैं। हनुमानगढ़ को पृथक जिला कब बनाया गया? तो देखिए हनुमानगढ़ को अपने पृथक जिला अगर पूछा जाए तो जुलाई 1994 में बनाया गया था और अपने राजस्थान का 31वां जिला है अपने हनुमानगढ़। जुलाई 1994 में इसको बनाया गया है। जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा संभाग कौन सा है? तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से अगर पूछा जाए सबसे छोटा संभाग कौन सा है तो देखिए अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर? कोटा संभाग हो जाएगा एकदम सही आंसर। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग अपने कोटा संभाग है। राजस्थान का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सर्वाधिक जनसंख्या अपने जयपुर जिले में निवास करती है, सभी को बताएं। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। प्रशासनिक दृष्टि से निम्न से सबसे छोटी इकाई कौन सी है? जिला, तहसील, खंड या पंचायत समिति? तो देखिए तहसील हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, जिला प्रशासन के विभिन्न विभागों में समन्वय कौन स्थापित करता है? तो देखिए जिला प्रशासन के विभिन्न विभागों में अपने जिलाधीश ये समन्वय स्थापित करता है। नवगठित 33वें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों को तोड़कर किया गया? तो देखिए प्रतापगढ़ जिला अपने 26 जनवरी 2008 के दिन बना था। तो किन जिलों को तोड़कर बनाया गया था अपने? उदयपुर, चित्तौड़गढ़ व बांसवाड़ा, इन 3 जिलों को तोड़कर अपने प्रतापगढ़ जिला बनाया गया। झालावाड़ का संबंध प्रदेश के किस संभाग से है? तो देखिए झालावाड़ का संबंध अपने कोटा संभाग से है। कोटा संभाग में 4 जिले आते हैं, कौन कौन से? एक तो झालावाड़, एक कोटा, बूंदी और बारां, ये 4 जिले अपने कोटा संभाग में आते हैं। तो आप ध्यान रखिए ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए एक प्रश्न पूछा जाता है, सबसे अधिक साक्षर संभाग कौन सा है? तो साक्षरता की दृष्टि से अगर पूछा जाए, साक्षरता की दृष्टि से जिला अगर पूछा जाए जिला तो वो तो कोटा है, लेकिन संभाग में पूछे तो संभाग कौन सा है सबसे अधिक साक्षर? अपने जयपुर संभाग है, आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी पंचायती राज ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए इंदिरा गांधी पंचायती राज ग्रामीण विकास संस्थान ये अपने जयपुर में स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, पंचायती राज अधिनियम के अनुसार पंच, उप सरपंच व सरपंच अपना त्यागपत्र किसको सौंपता है? तो देखिए अपने विकास अधिकारी को ये अपने त्यागपत्र सौंपते हैं। पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? तो देखिए पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? सत्ता का विकेंद्रीकरण। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सभी पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल कितना होता है? तो पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल अपने 5 वर्ष निर्धारित है।
अगला प्रश्न है, राज्य में न्यूनतम पंचायत समितियां किन जिलों में है? तो देखिए न्यूनतम पंचायत समिति अगर पूछ ले तो जैसलमेर जिले में है। ऑप्शन फर्स्ट है करेक्ट आंसर। पंचायती राज संस्था में चुनाव लड़ने हेतु प्रत्याशी की निर्धारित न्यूनतम आयु कितनी है? तो देखिए एक तरह से मान सकते हैं सरपंच का चुनाव लड़ने के लिए कम से कम 21 वर्ष की आयु होनी चाहिए। ऑप्शन 2। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पंचायती राज का प्रवर्तन सर्वप्रथम हुआ कहाँ हुआ? नागौर में हुआ। कब हुआ? 1959 के वर्ष में, 2 अक्टूबर 1959 के दिन। 2 अक्टूबर 1959 के दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नागौर के बगदरी गांव से पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की थी। अगला प्रश्न, राजस्थान में प्रथम नगर पालिका 1864 में कहाँ स्थापित हुई? तो राजस्थान में प्रथम नगर पालिका 1864 में माउंट आबू सिरोही से। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 के तहत राज्य में पंचायती राज संस्थाओं की व्यवस्था कैसी है? त्रिस्तरीय है। राजस्थान विधानसभा द्वारा राजस्थान पंचायत समिति तथा जिला परिषद बिल किस वर्ष पारित किया गया था? तो देखिए अपने 1959 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन 4 सही आंसर है। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया गया? तो देखिए नागौर से अपने 2 अक्टूबर 1959 के दिन, हमने भी बात की है, नागौर के बगदरी गांव से। जिला परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो जिला परिषद का अध्यक्ष अगर पूछ ले तो जिला प्रमुख होता है। ऑप्शन फर्स्ट है करेक्ट आंसर। भारत में पंचायती राज को प्रारंभ करने वाले राज्यों में राजस्थान का स्थान कौन सा है? तो देखिए भारत में सबसे पहले अपने पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1959 में अपने नागौर से पंचायती राज प्रारंभ किया था। तो अपने प्रथम स्थान है भारत में राजस्थान का। ऑप्शन फर्स्ट सही आंसर है। राजस्थान में पंचायतों के प्रथम आम चुनाव कब संपन्न हुए? तो देखिए पंचायती राज व्यवस्था अपने 1959 में शुरू हुई थी, तो अपने 1960 में ये अपने पंचायती राज के प्रथम चुनाव संपन्न हुए। किस तिथि से राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 संपूर्ण राज्य में लागू हुआ था? तो देखिए अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर? 23 अप्रैल 1994। ऑप्शन 3 है सही आंसर। 73वें संविधान संशोधन के अनुसार मूलतः पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए? तो देखिए महिलाओं के लिए 1/3 पद, 1/3 पद आरक्षित हैं। किस संवैधानिक संशोधन के उपरांत राजस्थान में नगर पालिकाओं का कार्यकाल 5 वर्ष निर्धारित किया गया? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर? नगर पालिकाओं की बात करें तो अपने 74वां संविधान संशोधन है। ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया? तो देखिए पंचायती राज व्यवस्था अपने द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत शुरू की गई थी। ऑप्शन सेकंड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, देश में प्रौढ़ शिक्षा हेतु साक्षर भारत मिशन 2012 का प्रारंभ कब हुआ है? तो देखिए साक्षर भारत मिशन का अपने प्रारंभ 8 सितंबर 2009 से हुआ है। राजस्थान की साक्षरता कितनी है? 66.1% है अपने 2011 की जनगणना के अनुसार बात करें तो। अगला प्रश्न है, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कहाँ है? तो देखिए कोटा में अपने राजस्थान का एकमात्र वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय है, ऑप्शन फर्स्ट। मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? तो देखिए अपने जोधपुर में हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान जोधपुर में। प्रसिद्ध उद्योगपति स्टील किंग श्री लक्ष्मी निवास मित्तल ने LNM institute of information technology की स्थापना किस जिले में की है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? जयपुर जिला हो जाएगा सही आंसर, ऑप्शन फर्स्ट। ऐसा विश्वविद्यालय जिसका कार्यक्षेत्र उसके शहर की सीमाओं के बीच सीमित है। तो देखिए ऐसा कौन सा विश्वविद्यालय है जिसका कार्यक्षेत्र उसके शहर की सीमाओं में सीमित है? तो देखिए इन चारों में ऑप्शन क्या हो जाएगा? जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर, ऑप्शन 4 है सही आंसर। गार्गी पुरस्कार दिए जाते हैं। तो देखिए गार्गी पुरस्कार किसको दिया जाता है? अपने 10वीं की परीक्षा में 75% अंक या इससे अधिक अंक प्राप्त करने वाली छात्राओं को दिया जाता है और गार्गी पुरस्कार हमेशा बसंत पंचमी के दिन दिए जाते हैं। सत्यन मैत्रेयी पुरस्कार किस किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए सत्यन मैत्रेयी पुरस्कार अपने साक्षरता के क्षेत्र में दिया जाता है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा करेक्ट आंसर। 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाने वाला संविधान संशोधन कौन सा है? तो देखिए 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा ये अपने 86वां संविधान संशोधन इसके तहत मूल अधिकार बनाया गया था, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका correct answer. Child tracking survey योजना कब प्रारंभ हुई? तो देखिए चाइल्ड ट्रैकिंग सर्वे योजना अपने 8 जुलाई 2010 से प्रारंभ हुई है। 2001 से 2011 की अवधि में राजस्थान में साक्षरता दर में कितनी वृद्धि हुई है? तो देखिए 5.7% की वृद्धि हुई है, ऑप्शन 2 हो जाएगा सही आंसर। राज्य का एकमात्र अल्पसंख्यक शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय doctor Zakir Hussain Muslim minority BEd college की स्थापना कहाँ की गई? तो देखिए झालावाड़ में इसकी स्थापना की गई है, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राज्य शैक्षिक प्रशिक्षण व प्रबंध संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए अपने उदयपुर में स्थित है, ऑप्शन 3 है करेक्ट आंसर। कौन सा युग्म असंगत है? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर? महाराणा प्रताप कृषि एवं तकनीकी विश्वविद्यालय अपने उदयपुर में है, एकदम सही है। राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय मंडोर जोधपुर में, ये भी एकदम सही है। आयुर्वेद विश्वविद्यालय, तो देखिए आयुर्वेद विश्वविद्यालय अपने ये भी जोधपुर में है, चित्तौड़गढ़ में नहीं है, तो ये अपने सुमेलित नहीं है, ऑप्शन 3 हो जाएगा करेक्ट आंसर। बाकी देखिए जगत गुरु रामानंदाचार्य राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ये अपने जयपुर में स्थित है, राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय अपने जयपुर में है।
अगला प्रश्न है, सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट यानी कि CEERI की स्थापना कब व कहाँ की गई? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए इसकी स्थापना अपने 1953 में पिलानी झुंझुनू में की गई है। ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान की प्रथम यूनिवर्सिटी जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र के एजुकेशन सैटेलाइट एजुसेट से जोड़ा गया है, ये ऐसी कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसे एजुसेट से जोड़ा गया है? तो देखिए महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन 4 अजमेर, महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय। देश में जीवन कौशल शिक्षा लागू करने वाले प्रथम राज्य कौन सा है? तो देखिए जीवन कौशल शिक्षा लागू करने वाला प्रथम राज्य अपने कौन सा है? राजस्थान हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, राजस्थान। अगला प्रश्न है, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में वन किस रूप में पाए जाते हैं? तो देखिए राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में वन अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर? कांटेदार पेड़ व झाड़ियों यानी कि मरुद्भिद के रूप में पाए जाते हैं। वैधानिक रूप से वनों का प्रकार है रक्षित, अवर्गीकृत, आरक्षित व उपयुक्त सभी। तो देखिए वैधानिक रूप से ये तीनों प्रकार के वन पाए जाते हैं, तीनों प्रकार के वन होते हैं। राजस्थान में सबसे कम क्षेत्र में फैले वन कौन से हैं? तो देखिए सबसे कम क्षेत्र में अपने अवर्गीकृत वन फैले हैं। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राज्य में न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे कम न्यूनतम वन अपने चूरू जिले में है और सबसे अधिक वन अपने उदयपुर जिले में है। तो दोनों बात आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, देखिए इसमें असंगत कौन सा है ये हमें छांटना है। तो आकलवुड फॉसिल पार्क ये अपने राष्ट्रीय मरुद्यान में आता है, बिल्कुल सही बात है। जंगली मुर्गे अपने माउंट आबू सिरोही में पाए जाते हैं इस अभ्यारण्य में, ये भी सही है। चौसिंगा अपने जमुआ रामगढ़, देखिए चौसिंगा अपने जमुआ रामगढ़ में नहीं, अपने कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में आता है, तो ये अपने असंगत हो जाएगा। ऑप्शन 3 इसका सही आंसर है। बाकी देखिए रणकपुर के जैन मंदिर, रणकपुर के जैन मंदिर अगर पूछ ले किस अभ्यारण्य में आते हैं तो अपने कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में आते हैं, ये भी एकदम सही है, ये आप ध्यान रखें विशेष तौर पर, तो ये भी सही है। बाकी चौसिंगा अपने कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में पाया जाता है, जमवा रामगढ़ में नहीं। ऑप्शन 3 सही आंसर है। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय मरु उद्यान अपने जैसलमेर में, एकदम सही है। अपने राजस्थान का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य अगर पूछ ले क्षेत्रफल की दृष्टि से तो अपने राष्ट्रीय मरु उद्यान है, एकदम सही है। सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य ये अपने चित्तौड़गढ़ में है, ये भी सही है। दर्रा अभ्यारण्य, देखिए दर्रा अभ्यारण्य अपने बूंदी में नहीं है, अपने कोटा और झालावाड़ में फैला है, कोटा व झालावाड़ में अपने दर्रा अभ्यारण्य फैला है, तो ये अपने सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। ताल छापर अभ्यारण्य अपने चूरू में है, जो अपने काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है।
अगला प्रश्न है, वनावरण दृष्टि से सबसे समृद्ध जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक वन अपने उदयपुर जिले में है, हमने अभी बात की है। और सबसे कम किसमें? अपने चूरू जिले में सबसे कम वन है। ताल छापर अभ्यारण्य जो अपने चूरू में है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है अपने ताल छापर अभ्यारण्य। ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर, काले हिरणों के लिए। गधों और खच्चरों का मेला कहाँ लगता है? तो देखिए गधों और खच्चरों का मेला अपने लूनियावास जयपुर में लगता है। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, लूनियावास जयपुर में। उन्नत नस्ल की सर्वाधिक मुर्गियां किस जिले में है? तो देखिए उन्नत नस्ल की सर्वाधिक मुर्गियां अपने अजमेर जिले में पाई जाती हैं। ऑप्शन 2 सही आंसर है। होलिस्टीन व रेड डेन किसकी नस्ल है? तो देखिए होलिस्टीन व रेड डेन अपने गाय की नस्ल है, गाय की। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। किस जगह की बकरियां भारतवर्ष में प्रसिद्ध हैं? तो देखिए वरुण गांव जो अपने नागौर में है, यहाँ की बकरियां भारतवर्ष में प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए भले ही प्रश्न एक एक लाइन के हैं लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण है और बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। एक तरह से आपके ये रिवीजन हो रहा है अपने पूरे जीके का। किस जगह का ऊँट भारतवर्ष में लोकप्रिय है? तो देखिए नाचना जैसलमेर के ऊँट अपने भारत में लोकप्रिय हैं। बकरियां तो अपने हो जाएगा वरुण गांव नागौर की और ऊँट हो जाएगा अपने नाचना जैसलमेर का। ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन किस जिले में होता है? तो देखिए सबसे ज़्यादा पशु मेले अपने नागौर में लगते हैं, जैसे परबतसर पशु मेला हो गया, बलदेव पशु मेला हो गया, तो नागौर में सबसे ज़्यादा पशु मेले लगते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक पशुधन वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे ज़्यादा पशुधन अपने बाड़मेर जिले में है। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर है। राजस्थान में न्यूनतम पशुधन धौलपुर जिले में, सबसे कम पशुधन अपने धौलपुर जिले में है। ऑपरेशन फ्लड का उद्देश्य क्या है? तो देखिए ऑपरेशन फ्लड अपने दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। तो देखिए दूध का उत्पादन बढ़ाना एकदम सही है, इसका उद्देश्य है। दुग्ध उत्पादकों को दूध का उचित मूल्य दिलवाना ये भी सही है। उपभोक्ताओं तक अच्छी किस्म के दूध का वितरण करना ये भी सही है। तो अपने ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। और एकदम ये सीधे ही पूछा जा सकता है कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन फ्लड अपने दूध उत्पादन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से पशुओं में होने वाला जीवाणु जनित रोग कौन सा है? तो देखिए थनैला अपने जीवाणु जनित रोग है, थनैला। ऑप्शन 2 करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म कहाँ स्थित है? तो देखिए एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म अपने सूरतगढ़ गंगानगर हो जाएगा करेक्ट आंसर। राज्य में व्यर्थ भूमि का सर्वाधिक क्षेत्र अपने जैसलमेर जिले में व्यर्थ भूमि का सर्वाधिक क्षेत्र।
अगला प्रश्न है, निम्न में से फसल व किस्मों का कौन सा युग्म असंगत है? तो देखिए मक्का की किस्म कौन कौन सी है? माही कंचन, माही धवल, कई बार एग्जाम में पूछा गया है ये किसकी किस्में हैं? तो मक्का की उन्नत किस्में हैं माही कंचन, माही धवल। चावल देखिए कावेरी आ जाए, चंबल आ जाए, परमल आ जाए, ये अपने चावल की प्रमुख किस्में हैं। गेहूं की किस्में कौन कौन सी हैं? मैक्सिकन व कोहिनूर अपने गेहूं की किस्में एकदम सही हैं। बाकी देखिए चंद्रा व कुफरी, चंद्रा व कुफरी अपने आलू की किस्में हैं, आलू की किस्में। यहाँ पर मूंगफली गलत दे रखा है तो अपने ये असंगत है। ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न है, भारत में 1966-67 में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन थे? तो देखिए हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है अपने भारत में? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? MS Swaminathan हो जाएगा correct answer, MS Swaminathan, option first सही आंसर है। काजरी शोध संस्थान, तो देखिए काजरी आ जाए, आफरी आ जाए, ये कहाँ स्थित है? अपने जोधपुर में स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर है। भूरी क्रांति किससे संबंधित है? तो देखिए भूरी क्रांति अपने खाद्य पदार्थ प्रसंस्करण से संबंधित है। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, खाद्य पदार्थ प्रसंस्करण। लाठी सीरीज क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो देखिए लाठी सीरीज क्षेत्र अपने जैसलमेर जिले में, ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। सामान्यतः निम्न में से राजस्थान के किन जिलों में सर्वाधिक गेहूं पैदा होता है? तो देखिए सबसे ज़्यादा गेहूं अपने गंगानगर व हनुमानगढ़ में पैदा होता है और गंगानगर को राजस्थान का अन्नागार भी कहते हैं। तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, सेरीकल्चर का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो देखिए सेरीकल्चर अपने रेशम कीट उत्पादन से संबंधित है, रेशम कीट उत्पादन। राजस्थान का अन्न भंडार कौन सा जिला है? तो देखिए अन्नागार या अन्न भंडार आ जाए तो अपने गंगानगर को कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, बायोडीजल हेतु निम्न में से किसका रोपण करवाया गया है? तो देखिए बायोडीजल हेतु अपने रतन जोत इसका अपने रोपण करवाया गया है। चेती यानी कि दमस्क गुलाब की खेती के लिए किस क्षेत्र को प्रसिद्धि हासिल है? तो देखिए चेती या दमस्क गुलाब अपने खमनोर राजसमंद के प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, खमनोर राजसमंद। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किन जिलों में वालरा की कृषि होती है? तो देखिए वालरा कृषि अपने मुख्य रूप से अगर बात करें तो अरावली पर्वतीय प्रदेश जो अपने दक्षिण में है, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, इन जिलों में वालरा की कृषि होती है, जिसको स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, राजस्थान में रबी की फसलों के लिए विशेष लाभदायक कौन क्या है? देखिए शीतलहर, लू, मानसून पूर्व की बौछारें या फिर मावठ। तो देखिए रबी की फसल के लिए अपने मावठ सबसे अधिक उपयोगी हैं, क्योंकि देखिए मावठ क्या है, अपने शीतकाल में जो वर्षा होती है उसको मावठ के नाम से जानते हैं, और शीतकाल में जो फसल होती है जैसे गेहूं हो गया, चना हो गया, तो उनके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी कौन सी है? मावठ है। तो अपने ऑप्शन 3 है इसका करेक्ट आंसर।
राजस्थान में पूर्वी आर्द्र प्रदेशों की प्रमुख उपज कौन सी है? तो देखिए पूर्वी आर्द्र प्रदेशों की प्रमुख उपज अपने गेहूं व चना है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, गेहूं व चना पूर्वी आर्द्र प्रदेशों की। फल उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का प्रमुख जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक फल अपने गंगानगर जिले में उत्पादित होता है। ऑप्शन 3 हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में कपास की कृषि के दो प्रमुख जिले कौन से हैं? तो देखिए कपास की खेती के लिए भी अपने गंगानगर व हनुमानगढ़ प्रसिद्ध हैं। देखिए गंगानगर व हनुमानगढ़ अपने खेती के लिए काफ़ी अपने विशिष्ट स्थान रखता है राजस्थान में। राई व सरसों के उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो देखिए सरसों व राई में अपने प्रथम स्थान पर है राजस्थान। राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क कृषि तीव्रता वाले जिले कौन से हैं? तो देखिए सर्वाधिक शुष्क कृषि अपने तीव्रता वाले जिले कौन से हैं? जैसलमेर व बाड़मेर, ऑप्शन फर्स्ट। राजस्थान के शुष्क प्रदेशों की प्रमुख उपज कौन सी है? तो देखिए शुष्क प्रदेशों की प्रमुख उपज अपने बाजरा व दालें हैं। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। मानसी वाकल परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो देखिए मानसी वाकल परियोजना, देखिए इस वीडियो में मैंने राजस्थान ज्योग्राफी के सभी टॉपिक से प्रश्न शामिल किए हैं, चाहे वो राजस्थान का स्थिति विस्तार ले लो, नदियाँ ले लो, राजस्थान की प्रमुख सिंचाई परियोजना, खनिज ले लो आप, उद्योग ले लो, सभी टॉपिक से मैंने इसमें क्वेश्चन शामिल किए हैं और एक तरह से आपके लक्ष्य बुक का पूरा सार संग्रह इसमें मिल रहा है आपको। तो आपको वीडियो अंत तक देखना है और देखिए वीडियो बनाने में काफ़ी समय लगता है, काफ़ी मेहनत लगती है, तो वीडियो आप लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो आपको सब्सक्राइब तो ज़रूर से ज़रूर करना है और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है। रेगुलर आपको इस चैनल पर ऐसे वीडियोज़ मिलते रहेंगे। तो देखिए ये प्रश्न अपने क्या कह रहा है, मानसी वाकल परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो उदयपुर जिला हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन 3। निम्न में से राजस्थान की वृहद सिंचाई परियोजना कौन सी है? तो देखिए मेजाबान, मोरेल बांध, जयसमंद या बीसलपुर। तो देखिए बीसलपुर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, वृहद सिंचाई परियोजना है बीसलपुर। अगला प्रश्न है, नर्मदा नहर का पानी राज्य के जालोर जिले के कौन से गांव के पास बने 0 पॉइंट पर 18 मार्च 2008 को पहुंच गया था? तो देखिए 18 मार्च 2008 को अपने नर्मदा नहर का पानी जालोर के सीलू गांव यहां से आया था। तो आप ध्यान रखें सीलू गांव से अपने नर्मदा नहर राजस्थान में प्रवेश करती है और अपने बाड़मेर और जालोर जिला इससे लाभान्वित हैं। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन 2 सीलू गांव का है अपने जालोर में। और देखिए 2008 में उस समय मुख्यमंत्री कौन थी अपने? वसुंधरा राजे, ये भी आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, राजस्थान की वह प्रथम सिंचाई परियोजना जिसमें केवल फव्वारा सिंचाई पद्धति लागू की गई है। तो देखिए फव्वारा सिंचाई अपने इस नर्मदा नहर परियोजना में लागू की गई है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
ओखला हैंडवर्क दिल्ली से निकाली गई गुड़गांव नहर, जिसको यमुना लिंक परियोजना के नाम से जाना जाता है, राज्य के किन जिलों में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध कराती है? तो देखिए भरतपुर जिला हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये अपने भरतपुर को सिंचाई उपलब्ध कराती हैं, जल उपलब्ध कराती हैं। अगला प्रश्न है, जयसमंद झील जो अपने उदयपुर में स्थित है, हमने भी बात की है, डेबर झील के नाम से जाना जाता है। गोमती नदी यहाँ पर ये जल लाती हैं, जो कि मानव निर्मित ताज़ा मीठे पानी की एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलें किस नदी पर बनाई गई हैं? तो हमने पहले ही बात कर ली है, गोमती नदी, ऑप्शन 3। औरई बांध परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो देखिए औरई बांध परियोजना अपने चित्तौड़गढ़ जिले से संबंधित है, चित्तौड़गढ़ भोपालपुरा। कोटा जिले की हरिश्चंद्र सागर बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए कोटा जिले की हरिश्चंद्र सागर बांध परियोजना ये अपने काली सिंध नदी पर बनी हुई है, ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बनास की सहायक मोरेल नदी पर निर्मित मोरेल बांध परियोजना से लाभान्वित जिले कौन कौन से हैं? तो देखिए मोरेल बांध से अपने कौन कौन से जिले लाभान्वित हैं? दौसा व सवाई माधोपुर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन 2 है सही आंसर। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी लिफ्ट परियोजना का संबंध किस नदी या नहर से है? तो देखिए इंदिरा गांधी लिफ्ट परियोजना का संबंध अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना वो अलग है और इंदिरा गांधी लिफ्ट परियोजना ये अलग है। ये अपने चंबल नदी से निकाली गई है, चंबल नदी से। और देखिए ये अपने किस जिले से संबंधित है? करौली जिले की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है अपने इंदिरा गांधी लिफ्ट परियोजना, जो चंबल नदी पर निर्मित है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान में कुबड़ पट्टी वाले जिले कौन से हैं? तो देखिए कुबड़ पट्टी वाले जिले अपने अजमेर व नागौर हैं, ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अजमेर व नागौर के जो बीच का क्षेत्र है कुबड़ पट्टी से पीड़ित हैं। कुबड़ पट्टी का मतलब क्या है? देखिए यहाँ के पानी में फ्लोराइड की मात्रा अधिक होती है, तो ये यहाँ के जो निवास करते हैं जो भी आदमी, वो अपने कुबड़पन का शिकार हो जाते हैं, तो इसको अपने कुबड़ पट्टी कहते हैं, अजमेर नागौर के बीच का क्षेत्र। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में सर्वाधिक कमांड एरिया वाले जिले कौन से हैं? तो देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना में सर्वाधिक कमांड वाले जैसलमेर व बीकानेर हो जाएगा सही आंसर। भाखड़ा नांगल परियोजना का संबंध किन राज्यों से है? तो देखिए भाखड़ा नांगल परियोजना अपने पंजाब, हरियाणा व राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान की। यह प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। इंदिरा गांधी नहर की लिफ्ट नहरों में सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो देखिए इंदिरा गांधी नहरों की लिफ्ट नहर में सबसे लंबी नहर अगर पूछ ले तो कंवर सेन लिफ्ट नहर है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। और इसको बीकानेर लूणकरणसर नहर के नाम से भी जाना जाता है।
सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो देखिए सरदार सरोवर अगर पूछ ले किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है, तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र, ये चार राज्य इसमें सम्मिलित हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? व्यास परियोजना अपने पंजाब, हरियाणा व राजस्थान की परियोजना है, बिल्कुल सही बात है। चंबल परियोजना अपने राजस्थान व मध्य प्रदेश, इन दोनों राज्यों की संयुक्त परियोजना है। माही परियोजना अपने राजस्थान व गुजरात, इन दोनों राज्यों की परियोजना है। और देखिए यमुना जल सिंचाई परियोजना राजस्थान व ये मध्य प्रदेश नहीं आएगा, यहाँ पर राजस्थान व उत्तर प्रदेश की परियोजना है। तो अपने ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। और ये चारों ऑप्शन आप ढंग से पढ़ लीजिए, यहाँ से प्रश्न बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि किन किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है ये। अगला प्रश्न है, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना का संबंध किससे है? तो देखिए सोम कमला अंबा अपने डूंगरपुर से संबंधित है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बांकड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए सतलज नदी पर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, सतलज नदी पर। मेजा बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो देखिए मेजा बांध अपने भीलवाड़ा में है, भीलवाड़ा में कोठारी नदी पर। किस जिले में? अपने भीलवाड़ा में मेजा बांध बना हुआ है। ऑप्शन फर्स्ट है कोठारी नदी पर। नर्मदा नहर परियोजना से लाभान्वित होने वाले जिले कौन से हैं? तो देखिए नर्मदा नहर परियोजना से बाड़मेर व जालोर नर्मदा नहर परियोजना से लाभान्वित होते हैं। ऑप्शन 3 है इसका करेक्ट आंसर। किस बांध का लाभ भीलवाड़ा को नहीं मिलता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए किस बांध का लाभ भीलवाड़ा को नहीं मिलता है? देखिए अखड़ बांध आ जाए, सरेपी बांध आ जाए, मेजा बांध आ जाए, इन तीनों का लाभ तो अपने भीलवाड़ा को मिलता है, लेकिन अजान बांध अपने भीलवाड़ा से संबंधित नहीं है, अपने भरतपुर से संबंधित है, भरतपुर से। तो अपने ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, इसका लाभ अपने भीलवाड़ा को नहीं मिलता है। राज्यों में नहरों से सिंचाई सर्वाधिक किस जिले में होती है? तो देखिए नहरों से सिंचाई अगर पूछ ले तो गंगानगर को सबसे ज़्यादा सिंचाई अगर पूछा जाए तो नहरों से होती है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका करेक्ट आंसर। तालाबों से अगर पूछा जाए, तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई अपने भीलवाड़ा को होती है, क्योंकि हमने भी देखा है अखड़ बांध आ जाए, सरेपी बांध आ जाए, मेजा बांध आ जाए, अपने कहाँ है? भीलवाड़ा में। तो तालाबों से सबसे ज़्यादा सिंचाई अपने भीलवाड़ा को होती है। नहरों से सबसे ज़्यादा सिंचाई अपने गंगानगर को होती है। कुओं और नलकूपों से, कुओं और नलकूपों से अपने जयपुर जिले को सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है। तो आप ध्यान रखें इन तीनों बातों को, आप ध्यान रखें, तीनों बातें अलग अलग एग्जाम में घुमा फिरा कर पूछी गई हैं। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर का शिलान्यास कब व किसने किया था? तो देखिए गोविंद वल्लभ पंत ने 1958 में अपने इंदिरा गांधी नहर का शिलान्यास किया था। और देखिए पहले इसका नाम क्या था? राजस्थान नहर इसका नाम था, राजस्थान नहर।
लेकिन 1984 में इसका नाम बदलकर वर्तमान नाम इंदिरा गांधी नहर ये रख दिया गया था। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन 3 गोविंद वल्लभ पंत 1958 में इसका उद्घाटन हुआ है। तत्कालीन ये गृह मंत्री थे। मरुगंगा व प्रदेश की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो देखिए मरुगंगा और प्रदेश की जीवन रेखा अपने इंदिरा गांधी नहर को कहा जाता है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। मारवाड़ का अमृत सरोवर किसे कहा जाता है? तो जवाई बांध को अपने मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है। ये अपने पाली के सुमेरपुर में ये बांध स्थित है, जवाई बांध जवाई नदी पर। राजस्थान की प्रथम सिंचाई योजना कौन सी है? तो देखिए गंग नहर अपने महाराजा गंगा सिंह के समय ये बनाई गई थी 1922 21-22 में ये। तो आप ध्यान रखिए सबसे पहले सिंचाई परियोजना अपने गंग नहर है। अगला प्रश्न है, कंवर सेन लिफ्ट नहर प्रणाली से किस जिले को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होती है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बीकानेर व गंगानगर। बीकानेर व गंगानगर से गंगानगर को अपने कंवर सेन लिफ्ट नहर प्रणाली से सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होती है, बीकानेर व गंगानगर को। अगला प्रश्न है, चंबल परियोजना के अंतर्गत निर्मित बांधों में कौन सा बांध राजस्थान में नहीं है? तो देखिए चंबल परियोजना में 4 बांध बनाए गए हैं, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, कोटा बैराज व गांधी सागर। तो देखिए गांधी सागर अपने राजस्थान में नहीं है, बाकी सभी अपने राजस्थान में है। तो अपना ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बाकी देखिए जवाहर सागर व कोटा बैराज ये अपने कोटा में है, राणा प्रताप सागर अपने रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में है और गांधी सागर अपने मध्य प्रदेश में है। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बांध मिट्टी से बना हुआ है? तो देखिए मिट्टी से बना हुआ बांध कौन सा है? जाखम, जवाई, पांचना या मेजा। तो देखिए मिट्टी से बना हुआ सबसे बड़ा बांध कौन सा है अपने? पांचना बांध। अपने किस जिले में? करौली जिले में, करौली जिले में। और देखिए इसका नाम पांचना बांध क्यों है? क्योंकि इस बांध में 5 नदियां आकर गिरती हैं। कौन कौन सी? भद्रावती, अट्टा, भैंसावर, इस प्रकार 5 नदियां आकर गिरती हैं इसमें। आप ध्यान रखें करौली जिले में ये। हरिके बैराज किस नदी पर बनाया जाता है? तो देखिए हरिके बैराज बांध अपने सतलज व व्यास नदियों के संगम पर बनाया गया है बांध। इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था वह कौन है? तो देखिए इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार पूछ लीजिए कौन है अपने? कंवर सेन है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा सही आंसर। इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितनी है? तो देखिए 649 किलोमीटर इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई है। इंदिरा गांधी नहर का 0 पॉइंट किस स्थान पर है? तो देखिए 0 पॉइंट ये मोहनगढ़ है जैसलमेर में, लेकिन वर्तमान संदर्भ में अगर पूछ ले तो गडरा रोड बाड़मेर, ये अपने इंदिरा गांधी नहर का 0 पॉइंट है, गडरा रोड बाड़मेर। निम्न में से कौन सा बांध चंबल परियोजना पर सर्वप्रथम बनाया गया था? तो देखिए चंबल परियोजना पर सर्वप्रथम अपने कोटा बैराज बांध बनाया गया है। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? तो देखिए पवन ऊर्जा परियोजना राजस्थान में सबसे पहले जैसलमेर में स्थापित की गई थी। जैसलमेर में अगर बात करें तो कहाँ पर? अमर सागर में। अमर सागर जैसलमेर में प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी। राज्य का प्रथम सुपर ताप विद्युत गृह कौन सा है? तो देखिए राजस्थान का प्रथम सुपर ताप विद्युत गृह अपने कौन सा है? सूरतगढ़ ताप विद्युत गृह। अगला प्रश्न है, राज्य में बड़ा बाग जैसलमेर स्थान क्यों प्रसिद्ध है? तो देखिए राजस्थान में अगर देखा जाए तो प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना अपने कहाँ स्थापित की गई है? अमर सागर में। लेकिन प्रथम निजी क्षेत्र में अगर पूछ ले, प्रथम निजी क्षेत्र में पवन ऊर्जा परियोजना कहाँ स्थापित की गई है? तो अपने बड़ा बाग जैसलमेर में स्थापित की गई है। तो पवन ऊर्जा परियोजना के लिए अपने बड़ा बाग प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सुपर थर्मल पावर स्टेशन कहाँ स्थित है? तो देखिए सूरतगढ़ व कोटा में सुपर थर्मल पावर स्टेशन स्थित है। निम्न से कौन सा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत नहीं है? तो देखिए सौर ऊर्जा, बायोगैस, पवन ऊर्जा ये तो अपने गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत हैं, लेकिन देखिए प्राकृतिक गैस ये अपने परंपरागत ऊर्जा स्रोत हैं। ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न है, ऊर्जा संकट राजस्थान की प्रमुख समस्या है। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा स्रोत ग्रामीण राजस्थान में अधिक सहायक होगा? तो देखिए ग्रामीण राजस्थान में अपने बायोगैस सबसे अधिक सहायक होगा। ऑप्शन 2 हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान ऊर्जा विकास अभिकरण यानी कि रेडा REDA की स्थापना कब हुई है? तो रेडा की स्थापना अपने 1985 में हुई है। ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और इसी तरह अगर पूछा जाए रूडा, रूडा भी पूछा जाता है, ये अपने उद्योग से संबंधित हैं। 1995 में इसकी स्थापना हुई है रूडा की, और रेडा की स्थापना 1985 में हुई है। तो दोनों बात आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा जोन से संबंधित जिले कौन से हैं? तो देखिए सौर ऊर्जा जोन अपने जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन फर्स्ट है सही आंसर। अगला प्रश्न है, गैस आधारित विद्युत परियोजना राजस्थान में कहाँ है? तो देखिए गैस आधारित विद्युत परियोजना अपने अंता 12 में है। अंता कहाँ है? अपने 12 में। ऑप्शन फर्स्ट है, ऑप्शन सेकंड है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न, देश का प्रथम परमाणु बिजली घर तारापुरा में बना तो दूसरा स्थापित कहाँ किया गया? तो देखिए देश का प्रथम परमाणु बिजली घर यह तारापुर महाराष्ट्र में स्थापित हुआ था, और देश का दूसरा अपने रावतभाटा में स्थापित हुआ था चित्तौड़गढ़ में। रावतभाटा कहाँ है? अपने चित्तौड़गढ़ में। तो ऑप्शन 3 हो जाएगा सही आंसर। राजस्थान में जल विद्युत शक्ति के विकास में सर्वाधिक बाधक तत्व कौन सा है? तो देखिए जल विद्युत शक्ति अपने मौसमी वर्षा पर निर्भर करती है, तो ये सबसे अधिक बाधक तत्व हैं। कभी बरसात कम होती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, तो ये सबसे बाधक तत्व है। ऑप्शन 4।
राजस्थान का अणुशक्ति गृह किस देश के सहायता से स्थापित किया गया था? तो देखिए रावतभाटा में जो अणुशक्ति गृह है अपने राजस्थान का पहला है, देश का दूसरा है, तो अपने कनाडा के सहयोग से स्थापित किया गया था, ऑप्शन 4। अगला प्रश्न है, राज्य विद्युत मंडल के नियंत्रणाधीन सभी विद्युत परियोजनाएं निम्न में से किससे हस्तांतरित कर दी गई हैं? तो देखिए अपने राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड इसको हस्तांतरित किए हैं, ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। निम्न से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तो देखिए जल ऊर्जा, आणविक ऊर्जा, तापीय ऊर्जा और सौर ऊर्जा। तो देखिए गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन सा है? अपने सौर ऊर्जा हो जाएगा सही आंसर। कचरा, सरसों की भूसी और चावल की भूसी से प्राप्त होने वाली ऊर्जा कौन सी है? तो ये अपने बायोमास के नाम से जानते हैं इसको, बायोमास के नाम से, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला अपने खनिज से संबंधित है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तांबा, तांबा के लिए अपने खेतड़ी जो अपने झुंझुनू में है, खेतड़ी सिंगाना क्षेत्र ये प्रसिद्ध है, एकदम सुमेलित है। टंगस्टन के लिए अपने डेगाना नागौर ये सब एकदम फेमस है, एकदम सही है। जिप्सम हरसोड़ एकदम सही है। लेकिन देखिए वोलस्टोनाइट ये अपने काला गुमान नहीं होगा, ये इसका सुमेलित नहीं है। वोलस्टोनाइट अपने मुख्य रूप से सिरोही और अजमेर पाली में उत्पादित होता है, तो अपने ऑप्शन 4 हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, कौन सा असंगत युग्म है? तो देखिए जिप्सम उदयपुर, तो देखिए जिप्सम अपने उदयपुर से नहीं निकलता है। जिप्सम कहाँ से निकलता है? अपने गोठ मांगलोद क्षेत्र, गोठ मांगलोद ये कहाँ है? अपने नागौर में, बीकानेर जामसर यहाँ से निकलता है, तो उदयपुर ये सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन फर्स्ट ही अपने करेक्ट हो जाएगा। तांबा के लिए अपने झुंझुनू प्रसिद्ध है, फ्लोर्स पार के लिए अपने डूंगरपुर, नाथरा की पाल ये प्रसिद्ध है, राख फॉस्फेट के लिए अपने उदयपुर प्रसिद्ध है। बाकी जिप्सम के लिए अपने उदयपुर नहीं है, इसके लिए अपने नागौर का गोठ मांगलोद और जामसर अपने बीकानेर ये प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस क्षेत्र में तांबे की खान है? तो देखिए तांबे की खान अपने कहाँ है? खेतड़ी खोदरीबा क्षेत्र में, खेतड़ी अपने झुंझुनू में और खोदरीबा अपने अलवर में है, यहाँ पर अपने तांबे की खान है, तो ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका सही आंसर। नगाना बाड़मेर गांव का संबंध किससे है? तो देखिए नगाना बाड़मेर अपने प्राकृतिक गैस की खोज के लिए जाना गया है, प्राकृतिक गैस की खोज के लिए। निम्न में से किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान का एकाधिकार है? तो देखिए राजस्थान का एकाधिकार अपने किस में है? जस्ता उत्पादन में है, जास्पर में है, वोलस्टेनाइट में है, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन 4 इसका सही आंसर है।
नवीनतम खुदाई के अनुसार सोने के भंडार किस जिले में मिले हैं? तो देखिए सोने के भंडार अपने एक तो अपने आनंदपुरा भूकिया क्षेत्र जो अपने बांसवाड़ा में है, आनंदपुरा भूकिया, और अपने एक जगत ये भी अपने बांसवाड़ा में है। इसके अलावा उदयपुर में अपने सोने के भंडार मिले हैं। तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर, बांसवाड़ा में आनंदपुरा भूकिया क्षेत्र अपने किस लिए जाना जाता है? सोने के लिए जाना जाता है, सोने के भंडार के कारण। कृष्ण क्रांति किससे संबंधित है? तो देखिए कृष्ण क्रांति अपने पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है, पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित। सलादीपुरा शिखर किस खनिज के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? तो देखिए सलादीपुरा शिखर ये अपने पायराइट्स के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और देखिए पायराइट्स इसको मूर्खों का सोना भी कहा जाता है। तो आप ध्यान रखिए मूर्खों का सोना किसे कहते हैं, किस खनिज को कहते हैं अपने? ये पायराइट्स को कहते हैं, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। पश्चिमी राजस्थान थार मरुस्थल क्यों चर्चित है? तो देखिए पश्चिमी राजस्थान अपने खनिज तेल की खोज के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पर इसका खनन भी किया जा रहा है अभी। अगला प्रश्न है, जेम गार्नेट निम्न में से सर्वाधिक किस जिले में मिलता है? तो देखिए जेम गार्नेट अगर पूछा जाए तो अपने टोंक में मिलता है, टोंक में। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इसको तांबड़ा के नाम से भी जानते हैं, तांबड़ा, रक्तमणि, रक्तमणि भी पूछ ले तो किसे कहते हैं? अपने जेम गार्नेट को कहते हैं। एस्बेस्टोस उत्पादन में राज्य का अग्रणी जिला कौन सा है? तो देखिए एस्बेस्टोस अपने इसके उत्पादन में उदयपुर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, अग्रणी जिला। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पाया जाने वाला कोयला कौन सा है? तो देखिए राजस्थान में किस किस्म का कोयला पाया जाता है? अपने लिग्नाइट किस्म का, कपूरली हो गया अपने, पलाना हो गया, यहाँ पर अपने मुख्य रूप से लिग्नाइट उत्पादित किया जाता है। राजस्थान में खनिज ईंधन के लिए निम्न में से कौन सी खान प्रसिद्ध है? देबारी, खेतड़ी, खोदरीबाया, पलाना। तो देखिए खनिज ईंधन अपने पलाना, यहाँ से लिग्नाइट किस्म का कोयला निकलता है। पलाना कहाँ है? अपने बीकानेर में सर्वश्रेष्ठ किस्म का कोयला यहाँ पे निकलता है अपने राजस्थान में। इस्पात बनाने में प्रयुक्त होने वाला फ्लोरस्पार राजस्थान के किस स्थान पर उत्पादित होता है? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर, मांडो की पाल। मांडो की पाल अपने कहाँ है? डूंगरपुर में, यहाँ से उत्पादित होता है अपने फ्लोरस्पार। राजस्थान में किस स्थान पर काला हरा संगमरमर पाया जाता है? तो देखिए काले संगमरमर के लिए अपने बेसलाना स्थान प्रसिद्ध है, जयपुर में है ये बेसलाना स्थान। देखिए अलग अलग अगर बात करें काला संगमरमर ये तो अपने बेसलाना जयपुर में हो गया। सफ़ेद संगमरमर अगर पूछ ले तो ये अपने मकराना हो गया। लाल संगमरमर पूछ ले तो धौलपुर हो गया। गुलाबी संगमरमर पूछ ले तो अपने भरतपुर व जालोर हो गया। इतनी सारी बातें पूछी जा सकती हैं। राजस्थान में फेल्सपार का खनन सर्वाधिक कहाँ से होता है? तो देखिए फेल्सपार का खनन अपने अजमेर से होता है। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका सही आंसर।
हाल ही में बुबानी जो अपने अजमेर में है और गम गुड़ा राजसमंद में है, वह नाथद्वारा तक किस खनिज की विशाल पट्टी का पता चला है? तो देखिए यहाँ पर अपने पन्ना की विशाल पट्टी का पता चला है। उत्तरी भारत का एकमात्र राज्य जहाँ विभिन्न रंगों व डिजाइन में ग्रेनाइट के विशाल भंडार हैं। तो देखिए हमने भी बात की है, राजस्थान में विभिन्न रंगों के संगमरमर पाए जाते हैं। जैसे भैंसलाना अगर बात करें, भैंसलाना अपने काले संगमरमर के लिए प्रसिद्ध हैं। इसी प्रकार अगर सफ़ेद संगमरमर अगर पूछ ले तो अपने मकराना, लाल संगमरमर अपने धौलपुर इसके लिए प्रसिद्ध हैं, धौलपुर। और अपने गुलाबी संगमरमर अगर पूछ ले गुलाबी, तो अपने भरतपुर व अपने जालोर, ये गुलाबी संगमरमर के लिए जाना जाता है। तो अलग अलग रंगों के संगमरमर के लिए अपने राजस्थान प्रसिद्ध है भारत में। किसका उत्पादन राज्य में बहुत कम होता है? तो देखिए मार्बल, मैग्नीज, सीसा वो चांदी। तो देखिए मार्बल का होता है, सीसा का होता है, चांदी का होता है, लेकिन मैग्नीज का उत्पादन अपने सबसे कम होता है। तो ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान में प्रमुख महत्वपूर्ण लिग्नाइट संसाधन कहाँ स्थित है? तो देखिए लिग्नाइट संसाधन अपने कपूरड़ी, मेड़ता और पलाना यहाँ पर हैं। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन 3 सही आंसर है। रानेरी गांव के पास लिग्नाइट के विपुल भंडार मिले हैं। तो ये रानेरी किस जिले में स्थित है? तो अपने बीकानेर जिले में स्थित है। रानेरी लिग्नाइट के लिए प्रसिद्ध है। चौथ का बरवाड़ा क्यों प्रसिद्ध है? तो देखिए चौथ का बरवाड़ा अपने सीसा जस्ता की खानों के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सीसा जस्ता की खान के लिए अपने चौथ का बरवाड़ा स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका एकदम सही आंसर। अगला प्रश्न है, जनसंख्या नीति घोषित करने वाला आंध्र प्रदेश के बाद दूसरा भारतीय राज्य कौन सा है? तो देखिए जनसंख्या नीति अपने आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान ने घोषित की है। तो ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सर्वाधिक जन घनत्व वाला राजस्थान का प्राकृतिक भूभाग कौन सा है? तो देखिए सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला भूभाग कौन सा है अपने राजस्थान का? पूर्वी मैदानी भूभाग। ऑप्शन 3 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कौन सी जोड़ी सही नहीं है? तो देखिए कौन सी जोड़ी सही नहीं है? सर्वाधिक अनुसूचित जाति। देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जाति अगर पूछ ले तो अपने जयपुर जिले में निवास करती हैं। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति ये अपने उदयपुर जिले में निवास करती हैं, ये भी एकदम सही है। सर्वाधिक भील जनजाति अपने बांसवाड़ा जिले में निवास करती है, सही है। सर्वाधिक गरासिया, लेकिन ये बारां में निवास नहीं करती हैं। सर्वाधिक गरासिया अपने सिरोही जिले में निवास करते हैं, सिरोही जिले में। तो आप ध्यान रखिए ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, यह सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सर्वाधिक जनसंख्या अपने जयपुर की है, बिल्कुल सही बात है। न्यूनतम जनसंख्या अपने जैसलमेर की है, ये भी सही है। सर्वाधिक साक्षरता अपने कोटा की है, ये भी सही है। न्यूनतम साक्षरता ये अपने बांसवाड़ा की नहीं है, न्यूनतम साक्षरता अपने जालोर जिले की है, तो ये अपने एकदम सही नहीं है। ऑप्शन 4 हो जाएगा सही आंसर। आप ध्यान रखें न्यूनतम साक्षरता अगर पूछ ले 2011 के अनुसार तो अपने जालोर जिले की न्यूनतम साक्षरता है।
जिले की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो देखिए अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक अनुपात अगर पूछ ले तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बांसवाड़ा हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक अनुपात अपने बांसवाड़ा में, यहाँ की कुल जनसंख्या का अगर देखें तो 76.4% अनुसूचित जनजाति संख्या निवास करती है। और संख्या में अगर पूछ ले संख्या में, तो संख्या में अपने उदयपुर जिला है, उदयपुर जिला। और प्रतिशत में अगर पूछ ले तो बांसवाड़ा जिला है। राजस्थान की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो देखिए राजस्थान की जनसंख्या 5.67% है भारत की कुल जनसंख्या का। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर अपने जोधपुर संभाग की है, तो देखिए बिल्कुल सही बात है। सर्वाधिक लिंगानुपात अपने उदयपुर संभाग का है, ये भी सही है। सर्वाधिक साक्षरता, देखिए सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला अगर पूछ ले, सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला तो ये अपने कोटा है, लेकिन संभाग अगर पूछे तो ये अपने जयपुर है, तो ये भी एकदम सही है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व अगर पूछ ले तो ये अपने जयपुर है, जयपुर संभाग। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व अपने जयपुर संभाग का है, ये भरतपुर नहीं है। तो अपने ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, यह सुमेलित नहीं है। भारत एवं राजस्थान की जनसंख्या का क्रमशः लगभग कितना प्रतिशत शहरी आबादी है? तो देखिए भारत की अगर पूछे तो लगभग 31.15% शहरी आबादी है और राजस्थान की अगर पूछ ले तो 24.9% शहरी आबादी है। तो ऑप्शन 4 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सबसे कम लिंगानुपात वाले दो जिले क्रमशः कौन से हैं? तो देखिए राजस्थान में सबसे कम लिंगानुपात अगर पूछ ले तो धौलपुर जिले का लिंगानुपात सबसे कम है, 846 है मात्र। और उसके बाद अगर पूछे तो जैसलमेर का है 852। तो क्रमशः अगर पूछे तो पहले धौलपुर आएगा, बाद में जैसलमेर आएगा, तो ऑप्शन 2 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान की महिला साक्षरता प्रतिशत कितनी है? तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार अगर बात करें, क्योंकि अभी 2021 में जनगणना होने वाली थी लेकिन अभी तक हुई नहीं है, आंकड़े प्रकाशित हुए नहीं है, तो इसलिए 2011 की ही हम बात कर रहे हैं अभी तक। तो 2011 में राजस्थान की अगर महिला साक्षरता देखें तो 52.1% है। ऑप्शन 4 हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार राज्य में सर्वाधिक पुरुष व महिला साक्षरता वाले जिले क्रमशः कौन से हैं? तो देखिए सर्वाधिक पुरुष साक्षरता अगर पूछ ले तो अपने झुंझुनू की है और सर्वाधिक महिला साक्षरता अगर पूछ ले तो ये कोटा की है, तो अपने ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन फर्स्ट एकदम सही आंसर है। राज्य में किस जिले में 2001 से 2011 में लिंगानुपात में सर्वाधिक कमी आई है? तो देखिए डूंगरपुर, अपने राजस्थान के अगर संदर्भ में देखें तो सर्वाधिक लिंगानुपात ओवरऑल देखें तो डूंगरपुर जिले का है, लेकिन 2001 में यहाँ का लिंगानुपात 1000 से ज़्यादा था, लेकिन वर्तमान में इसका लिंगानुपात 994 है 2011 में, तो इसमें सबसे कमी आई है, तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, 2011 में राजस्थान में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले जिले कौन से हैं? तो देखिए महिला साक्षरता अगर पूछ ले तो 2011 के अनुसार कोटा, जयपुर व झुंझुनू हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन 4 इसका सही आंसर है। जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से अपने 8वां स्थान है और क्षेत्रफल की दृष्टि से अपने पहला स्थान है। तो जनसंख्या की दृष्टि से अगर पूछ ले तो अपने 8वां स्थान है राजस्थान का देश में। अगला प्रश्न है, बढ़ती हुई जनसंख्या के क्रम में राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या वाले 4 शहर कौन से हैं? तो देखिए बढ़ती हुई जनसंख्या के क्रम में पूछा है इसमें, यानी कि आरोही क्रम में पूछा है। तो देखिए सबसे ज़्यादा जनसंख्या अपने किसकी है? जयपुर की है, हम सभी जानते हैं। तो पहला ऑप्शन ये अजमेर वाला तो बिल्कुल ही कट गया। तो इन तीनों में अगर बात करें तो देखिए जयपुर के बाद अगर देखें तो जयपुर के बाद कौन सा है अपने, ये आता है अपने जोधपुर, जोधपुर के बाद कोटा और इसके बाद बीकानेर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने बीकानेर, इसके बाद कोटा, कोटा के बाद ज़्यादा जनसंख्या जोधपुर और जोधपुर के बाद जयपुर। ये अपने 4 सबसे बड़े जिले हैं जनसंख्या में अगर देखें तो, और सबसे ज़्यादा अपने किसकी है? जयपुर की। अगला प्रश्न है, राज्य के कौन से संभाग में राज्य की लगभग 1/4 आबादी रहती है? तो देखिए अपने जयपुर संभाग हो जाएगा करेक्ट आंसर। सबसे अधिक जनसंख्या अपने जयपुर में है। देखिए 2011 के अनुसार अगर बात करें तो लगभग 66 लाख जनसंख्या अपने जयपुर जिले में है। 66 लाख जनसंख्या अकेले जयपुर जिले में है। तो जयपुर संभाग में और भी जिले आते हैं, तो 1/4 जनसंख्या अपने इस संभाग में रहती है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक लिंगानुपात अगर पूछ ले तो डूंगरपुर जिले का है। ऑप्शन 3 है इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान का सबसे अधिक साक्षर आदिवासी जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे साक्षर आदिवासी जिला अगर पूछ ले तो उदयपुर जिला हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन 3 है इसका सही आंसर, सबसे अधिक साक्षर आदिवासी जिला। तो दोस्तों ये थे राजस्थान ज्योग्राफी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। मैंने आपको 300 से ज़्यादा प्रश्न इस वीडियो में कवर करवाए हैं और सभी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और मैंने पूरी कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इस वीडियो में आपको दे सकूं। और देखिए अगले वीडियो में हम Rajasthan history, Rajasthan art and culture, इनके भी महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।